अचानक कई सारे जर्नलिस्ट मरने लगते हैं और उनके डेड बॉडी के सामने मिलता है एक अखबार का टुकड़ा और उसमें जो कुछ भी लिखा होता है वो सब कुछ असली में होने लगता है। उस जर्नलिस्ट के धीरे धीरे परिवार वाले मरने लगते हैं, उनके करीबी लोग मरने लगते हैं। तो आखिर ये जर्नलिस्ट खुद को कैसे बचाएगा और अपने परिवार वालों को कैसे बचाएगा? और आखिर ये सब हो कैसे रहा है? क्या ये कोई सुपर नेचुरल चीज़ है या किसी की शरारत? जानेंगे आज की कहानी में जो है प्राइम वीडियो पर रिलीज़ हुई एक सुपर नेचुरल थ्रिलर सीरीज़ Dhootha, जिसका मतलब होता है दूत, यानी के मैसेंजर। कहानी शुरू होती है 15 नवंबर 2022 के रात से और हम सागर नाम के जर्नलिस्ट को देखते हैं। वो अपने अपार्टमेंट में होता है और बहुत सारे दवाई को खा लेता है। उसके बाद वो पानी पीता है और उसे बहुत खांसी होने लगती है, जिसके बाद वो अपनी पत्नी प्रिया को मैसेज भेजता है और उन्हें कहता है कि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ और उसे वो माफ़ी माँगता है और कहता है कि मुझे जो कुछ भी पता चला, उसके बाद अब मैं जीना नहीं चाहता, लेकिन मरने से पहले मैं तुम्हें कुछ बताना चाहता हूँ। तभी उसके फ़ोन का बैटरी चार्ज खत्म हो जाता है। वो चार्जर ढूंढता है, लेकिन उसे कुछ न्यूज़पेपर के आर्टिकल मिलते हैं, जिसमें एक पंद्रह मंजिला बिल्डिंग के गिरने की खबर दी हुई थी। वो जलते हुए बिल्डिंग की फ़ोटो को देखता है और कुछ दवाई के फ़ोटोज़ को देखता है। सागर को बेहोशी जैसा लग रहा था, उसे कुछ साफ़ नज़र नहीं आ रहा था। उसके बाद उसने जो दवाई खाया है, वो उसे निकालने की कोशिश करता है, फिर आखिर में वो वहीं गिर जाता है। अब कहानी जाती है छह दिन पहले। आंध्र प्रदेश के तूफानी रात में हम समाचार नाम के न्यूज़पेपर का एक इवेंट होता हुआ देखते हैं और उस इवेंट में एक आदमी पहुँचता है और आज का तारीख है 9 नवंबर 2022। उस इवेंट में जर्नलिस्ट सागर वर्मा को स्टेज पर बुलाया जाता है क्योंकि उसे चीफ एडिटर का पोजीशन जो मिला है। उसकी पत्नी प्रिया उसे कॉन्ग्रेचुलेट करती है और मिस्टर खान जो उस कंपनी के चेयरमैन है, वो सागर को एक पेन देते हैं। इसके बाद सागर एक स्पीच देने लगता है और उसमें वो अपने रिस्पॉन्सिबिलिटीज की बात करता है कि एक जर्नलिस्ट के तौर पर उन्हें क्या करना चाहिए, उन्हें लोगों के सामने सच लाना होगा और वो खुद को दूत कहता है, मतलब के मैसेंजर, गवर्नमेंट और पब्लिक के बीच का। फिर आखिर में वो अपनी पत्नी को थैंक यू कहता है और कहता है कि उसकी पत्नी भी एक जर्नलिस्ट थी, लेकिन फ़िलहाल प्रेग्नेंट होने के वजह से उसने छोटा सा ब्रेक लिया है। इसके बाद वो अपनी टीम को भी थैंक यू कहने लगता है। पहला मेंबर है उसकी पर्सनल असिस्टेंट अमृता और वो उसके साथ पाँच साल से काम कर रहा है। फिर एक है सीनियर जर्नलिस्ट मिस्टर चंद्रमूर्ति। अब स्पीच हो जाने के बाद सागर से कंपनी के चेयरमैन मिस्टर खान बात करते हैं और कहने लगते हैं कि मैंने ये पोजीशन चार्ल्स को देने का सोचा था, लेकिन उसके मेंटल हेल्थ देखने के बाद मुझे लगा ये पोजीशन तुम्हारे लिए सही होगा। अमृता आकर दिखाती है कि चार्ल्स की तरफ़ से जले हुए गुलदस्ते आए हैं सागर के लिए, जिस पर सागर थोड़ा सा नाराज़ हो जाता है और साथ में एक कार्ड भी होता है जिस पर लिखा हुआ था कॉन्ग्रेचुलेशंस और उसमें एक आदमी दूसरे आदमी के पीठ पर छुरा घोप रहा था और ऑब्वियसली छुरा घोपने वाला सागर है। अमृता टीम के तरफ़ से सागर को क्रॉसवर्ड किताब देती है और चंद्रमूर्ति वहाँ आकर अपनी तरफ़ से एक छोटा सा गिफ्ट देता है, जर्नलिज्म के ऊपर लिखा हुआ एक किताब। सागर, प्रिया और उनकी बेटी अंजलि घर के लिए निकलते हैं और खबर आ रही थी कि बंगाल के खाड़ी में तूफ़ान उठने के वजह से भारी बारिश होने लगी है और ऐसा ही मौसम एक हफ़्ते तक रहेगा। घर जाने से पहले सागर अपने डॉग ए को अपने साथ ले जाता है। उस कुत्ते का नाम उन्होंने अभी तक रखा नहीं है, इसलिए बस ए बुलाते हैं। घर जाते वक्त भारी बारिश हो रही थी, तभी आधे रास्ते में उनके गाड़ी का फ्यूल खत्म हो जाता है। प्रिया सोचती है कि उसके ड्राइवर प्रभाकर ने तो सुबह ही पेट्रोल भरवाया था और अभी तो कोई कैब भी अवेलेबल नहीं है। वो जब अमृता को कॉल करता है, उसका बैटरी खत्म हो जाता है। इसलिए प्रिया अमृता को कॉल करती है और उसे बताती है कि बीच रास्ते में उनका गाड़ी का पेट्रोल खत्म हो गया और वो लोग दम दम ढाबा के सामने खड़े हैं। अब जब तक वो लोग इंतज़ार करते हैं, सागर उस ढाबे में जाता है कुछ खाने पीने का सामान लाने के लिए और वहाँ एक बल्ब में कागज़ लटका हुआ था जिसमें क्रॉसवर्ड होता है और उसमें लिखा हुआ था कि दमदम ढाबा के सामने सागर नाम के जर्नलिस्ट का कुत्ता जो मर गया उसका नाम क्या है, जिसका जवाब को क्रॉसवर्ड में सजाना होगा। ये देखकर सागर काफ़ी घबरा जाता है और उसके कुत्ते के मरने का टाइम लिखा हुआ था दस बजकर पैंतालीस मिनट तैंतीस सेकेंड। अभी टाइम हो रहा था दस बजकर इकतालीस मिनट। तभी वहाँ प्रिया भी आ जाती है और कहती है कि उसकी बेटी पानी मांग रही है। सागर उसे यह कागज़ का टुकड़ा दिखाता है और तभी टाइम दस बजकर पैंतालीस मिनट हो जाते हैं और तैंतीस सेकंड होते ही एक ट्रक सागर के गाड़ी को ठोक देती है। गाड़ी पलटते हुए रास्ते के बगल में नीचे गिर जाती है और गाड़ी के अंदर उनकी बेटी अंजलि भी थी। इसलिए सागर घबराते हुए अपनी बेटी को बचाने के लिए भागता है और जैसे ही वो अपनी बेटी को बचाने के लिए अपना हाथ गाड़ी के अंदर डालता है, उसके हाथ में खून लग गया था। वो काफ़ी डर गया था, लेकिन वो देखता है कि अंजलि बिल्कुल ठीक है और फिर दोनों अंजलि को गले लगाते हैं। फिर कुछ मिनट पहले वाले सीन को देखते हैं कि अंजलि अपने गुड़िया के साथ खेल रही थी। तभी उसका गुड़िया बाहर गिर जाता है उसके कुत्ते के वजह से। वो अपना डॉल उठाने के लिए बाहर निकलती है और तभी वो ट्रक उनके गाड़ी को ठोक देती है। मतलब कि गाड़ी में अंजलि नहीं थी और वो ट्रक ड्राइवर डर के मारे वहाँ से भाग जाता है। अब आधी रात में सागर सुपरिटेंडेंट ऑफ़ पुलिस को चिट्ठी लिख रहा था। उसके घर में एक police officer SI Ajay Ghosh आए होते हैं। तो वहीं हाईवे में एक्सीडेंट जहाँ हुआ था, वहाँ भी पुलिस ट्रक ड्राइवर को ढूंढ रही थी और रवि नाम का ऑफिसर अजय घोष को कॉल करता है और कहता है कि अंधेरे में उन्हें ड्राइवर को ढूँढने में काफ़ी मुश्किल हो रही है। जैसे ही सागर अपना चिट्ठी लिखना खत्म करता है, उसके पापा वहाँ आ जाते हैं और वो चिट्ठी फाड़ देते हैं। ये समझ करके कि उसका बेटा फिर से जर्नलिज्म वाले कॉलेज में अप्लाई कर रहा है और वो अपने बेटे को कहते हैं कि जर्नलिज्म कभी मत करना, शायद उसके पापा को अल्जाइमर की बीमारी है। सागर दोबारा से दूसरा कंप्लेंट लिखकर पुलिस ऑफिसर को दे देता है। पुलिस ऑफिसर सागर के पापा के बारे में पूछते हैं कि क्या उन्हें कोई बीमारी है क्या? सागर बताता है कि चार साल पहले पता चला कि उसके पापा को अल्जाइमर है। हमेशा से उन्हें लगता है कि मैं जर्नलिस्ट वाले कॉलेज में अप्लाई कर रहा हूँ। वो नहीं चाहते कि मैं जर्नलिस्ट बनूं। फिर पुलिस ऑफिसर अजय घोष वहाँ से चले जाते हैं। सागर का एक नौकर शंकर आता है और पूछता है कि डॉग को दफनाना कहाँ है। सागर कहता है, मिस्टर रेड्डी का जो खाली ज़मीन है वहाँ दफना दो। आखिर में सागर अपनी पत्नी और बेटी के साथ सोने के लिए चला जाता है और बड़ी मुश्किल से उसकी बेटी को नींद आई है, क्योंकि वो अपने डॉग को बहुत ज़्यादा मिस कर रही थी। फिर हम उस ट्रक ड्राइवर को देखते हैं जो भाग रहा था और पुलिस से बचने के लिए वो छुप जाता है, लेकिन डॉग स्क्वाड को उसकी भनक लग जाती है और वो सभी उसका पीछा करते हैं। अगली सुबह सागर अपनी बेटी से कहता है खाना खा लेने के लिए, नहीं तो उनका डॉग जो अब स्वर्ग में है उसे बहुत बुरा लगेगा। जिस पर उसकी बेटी कहने लगती है कि हमारे डॉग का नाम हिपोपोटामस है, क्योंकि उसे पानी में रहना बहुत पसंद था। सागर फिर से उस अखबार के टुकड़े को याद करता है और वो तुरंत उसी ढाबे में पहुँच जाता है और उस अखबार के टुकड़े को ढूँढने लगता है, जिस पर मालिक कहता है कि मैंने तो साफ़ सफ़ाई कर दिया, शायद कचरे के डिब्बे में होगा। और कचरे के डिब्बे में उसे वो कागज़ मिल जाता है। वो मालिक से पूछता है कि आखिर ये कागज़ आया कहाँ से? मालिक कहता है, ये तो कबाड़ी वाला दे जाता है, जिसे हम कीड़े भगाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। सागर अपने गाड़ी में आकर बैठता है और उसमें जो सवाल था, जो उसने कल रात में पढ़ा कि सागर के कुत्ते का एक्सीडेंट हो जाएगा, जिसमें उसका कुत्ता मारा गया, उस कुत्ते का नाम क्या था, और वो उस खाली जगह में हिपोपोटामस लिख देता है जो बिल्कुल फिट बैठता है। ये देखकर वो काफ़ी घबरा गया था कि ये सब कैसे पॉसिबल है। तभी उसे एक मैकेनिक मूर्ति का कॉल आता है जो कहता है कि पुलिस वालों ने आपकी गाड़ी हमारे गैरेज में भिजवाई है, क्या आप यहाँ आ सकते हैं? जब सागर वहाँ पहुँचता है तो मैकेनिक उसे बताता है कि फ्यूल टैंक में लीकेज जैसा कुछ लग रहा था, एक छोटा सा होल था। मूर्ति कहता है कि एक्सीडेंट से इतना छोटा होल तो नहीं बनता, शायद किसी ने पहले यह होल बनाया है। तभी वो याद करता है कि उसकी पत्नी ने कहा था कि उनके ड्राइवर प्रभाकर ने पेट्रोल भरवाया था। जब सागर अपने ऑफ़िस पहुँचता है तो अमृता उससे मिलने आती है और अंजलि के बारे में पूछती है कि क्या वो ठीक है, और वो देखती है कि सागर ने अपने दोनों पैरों में अलग अलग सॉक्स पहने हुए हैं। वो समझ जाती है कि सागर किसी चीज को लेकर थोड़ा परेशान है। सागर उसे वही अखबार का टुकड़ा दिखाता है और तीन नंबर वाले जो हिंट में लिखा हुआ था उसे पढ़ने के लिए कहता है। उसके हिसाब से रात के दस बजकर पैंतालीस मिनट में सागर नाम के जर्नलिस्ट के डॉग का एक्सीडेंट हो जाएगा, जिसमें वो डॉग मर जाएगा, और बिल्कुल वैसा ही हुआ, एग्जैक्ट वही टाइम पर। ये सुनकर अमृता भी हैरान हो जाती है और आज सुबह ही अंजलि ने कहा था कि हम अपने डॉग का नाम हिपोपोटामस रखते हैं और ये बिल्कुल उस गैप में फिट बैठता है। आखिर ये सब हो कैसे सकता है? अमृता के हिसाब से ये कोइंसिडेंस हो सकता है, लेकिन एक कुत्ते का एक्सीडेंट में मरना कोई इतना श्योर कैसे हो सकता है? किसने प्लान किया होगा ये सब? और कार के फ्यूल टैंक में एक छेद था, जरूर किसी ने प्लान तो किया ही होगा। अब हम पुलिस स्टेशन में देखते हैं कि सब इंस्पेक्टर अजय घोष, वही इंस्पेक्टर जो सागर के घर गया था कंप्लेंट लेने के लिए, वो सागर को कॉल करके बताता है कि उन्हें ट्रक ड्राइवर मिल गया है। वो कह रहा था कि वो उत्तर प्रदेश से नॉन स्टॉप 18 घंटे से ड्राइव कर रहा था और जैसे ही वो उस ढाबे के पास पहुंचा उसके विंडशील्ड पर एक न्यूज़पेपर आ गया अचानक, इसलिए उसके ट्रक से कार का एक्सीडेंट हो गया।
वो तो दारू भी नहीं पीता। लेकिन सागर पुलिस से कहता है कि उस ड्राइवर को जाने मत देना, उसने सब कुछ प्लान किया था। सागर उस पुलिस ऑफिसर को तुरंत एक लाख रुपए भिजवाता है और कहता है कि उस ट्रक ड्राइवर से जैसे भी हो मार पीट कर सच उगलवाने के लिए। अजय घोष को पता लगता है कि ड्राइवर अभी अभी रिहा हो गया है, उसके लॉयर ने उसे बेल दिलवा दिया। घोष तुरंत बाहर निकलता है और एक पान वाला अंदर आकर पुलिस स्टेशन में सभी को पान देने लगता है जो कागज में रैप किया हुआ था। घोष उस ट्रक ड्राइवर को दस्तखत करने के बहाने दोबारा से अंदर लेकर आ जाता है। तो वहीं सागर और अमृता सोच रहे होते हैं कि क्या इस एक्सीडेंट के पीछे चार्ल्स का हाथ हो सकता है। सागर को ऐसा ही लगता है क्योंकि वो सागर से नफरत करता है और वो मेंटली अनस्टेबल भी है, लेकिन फिर भी उसने फ्लावर भेजना नहीं भूला। यहाँ सागर कबूल करता है कि वैसे भी ये पोजीशन चार्ल्स का है, मैंने ही मिस्टर खान से कहकर उसे इस जॉब से निकाला था। सागर बहुत ज्यादा गुस्से में है और वो चार्ल्स को मार देना चाहता है, लेकिन अमृता उसे कहती है कि एक बार जाकर उसे बात करो। सागर अपने ऑफिस से निकलता है और वो चार्ल्स को कॉल लगा रहा था, लेकिन चार्ल्स उसका कॉल उठाता ही नहीं। इसलिए सागर चार्ल्स की पत्नी मैरियन को कॉल करता है और वो बताती है कि वो अपना घर छोड़कर अपने मायके आ गई है। वो काफी दुखी थी क्योंकि हाल ही में उसका बेटा मैथ्यू इस दुनिया को छोड़कर चला गया। सागर चार्ल्स के घर पहुंच जाता है, लेकिन वो घर के बाहर किसी को देखता है पीले रेनकोट में, जो अपने बाइक से वहां से निकल जाता है। फिर वो चार्ल्स के घर में न्यूज़पेपर के टुकड़े गिरने लगते हैं और सागर चार्ल्स के कमरे में जाता है, जहां चार्ल्स कहता है कि मुझे एक्सीडेंट के बारे में अभी अभी पता चला कि तुम्हारा कुत्ता मर गया। और वो सागर से पूछता है कि एक्सीडेंट के पहले तुम्हें क्या ऐसा पुराना अखबार का टुकड़ा मिला था, उसमें लिखा हुआ था कि कुत्ता मर जाएगा। सागर चौंक जाता है और चार्ल्स सागर से कहता है कि अगली बारी तुम्हारी है और वो तुम्हारे चाहने वाले, तुम्हारे परिवार वाले, तुम्हारे करीबी लोग किसी को भी नहीं छोड़ेगा, सब एक एक कर मारे जाएंगे। सागर को कुछ समझ नहीं आ रहा था और चार्ल्स कहता है कि इस सब को रोकने का एक ही तरीका है। इसके बाद वो खुद को गोली मार लेता है। इसके बाद हम एक फ्लैशबैक देखते हैं। हम वही लड़के मैथ्यू को देखते हैं जो चार्ल्स और मैरियन का बेटा है। वो अपने दोस्तों के साथ लुका छुपी खेल रहा था और उनकी माएँ आपस में बात कर रही थी। पता चलता है कि चार्ल्स ने दस दिनों के अंदर ही अपने माँ बाप और अपने भाई को खो दिया। मैरियन पीछे मुड़कर अपने पति को देखती है जो पागलों की तरह कागज के टुकड़े को उठाकर अपने पॉकेट में रखने लगता है। तभी वहाँ एक लड़का आता है बादाम बेचने के लिए, वो भी कागज में लिपटा हुआ। चार्ल्स तुरंत बादाम खरीद लेता है और कागज में उसी के बारे में लिखा हुआ था कि जर्नलिस्ट चार्ल्स के घर में दुर्घटना होने वाली है, उसका सात साल का बेटा मैथ्यू मर जाएगा। चार्ल्स भागते हुए अपने बेटे के पास जाता है क्योंकि उसके बेटे की जान खतरे में थी। मैथ्यू एक गाड़ी के नीचे छिप जाता है और उस गाड़ी का एक पहिया नहीं था, बस एक लोहे का रॉड लगाकर किसी तरह खड़ा कर दिया था। चार्ल्स अपने बेटे को ढूंढने के लिए वहां पहुंच जाता है, लेकिन उसका बेटा लुका छुपी खेलने में व्यस्त था। तभी गलती से उसका पैर से वो लोहे का स्टैंड को ठोकर लग जाती है और वो गाड़ी मैथ्यू के ऊपर गिर जाता है, जिससे मैथ्यू मर जाता है। प्रेजेंट में चार्ल्स के मरने के बाद सागर घबराते हुए तुरंत वहां से निकल जाता है और अपने घर पहुंचता है और नहाने लगता है और बस इस न्यूज़पेपर के बारे में ही वो सोच रहा था जिसके बारे में चार्ल्स बात कर रहा था। वो न्यूज़पेपर में देखता है कि एक आदमी को जो खुद को मार डालता है और उसके पीछे एक आदमी खड़ा था बिल्कुल वैसा ही सीन जब चार्ल्स ने खुद को मारा और उसके पीछे जो आदमी खड़ा था, उसके पैरों में सॉक्स का रंग काला और सफ़ेद था, बिल्कुल सागर की तरह, जिसे देखकर उसका तो होश ही उड़ जाता है। चार्ल्स के डेथ को इन्वेस्टिगेट करने के लिए पुलिस को किसी स्मार्ट इंटेलिजेंट ऑफिसर की ज़रूरत है और वो सभी क्रांति शेनॉय के बारे में सोच रहे थे कि आखिर वो कहाँ है। इस केस के लिए क्रांति ही ठीक होगी। क्रांति चार्ल्स के फार्म हाउस पहुँचती है जो और पुलिस ऑफिसर रंगा उसे रिसीव करता है और उसे बताने लगता है कि मैरियन ने कॉल करके चार्ल्स के मौत के बारे में बताया। क्रांति अंदर जाती है तो हर जगह अखबार के टुकड़े होते हैं और वो चार्ल्स वाले कमरे में जाती है तो वहाँ फॉरेंसिक टीम से प्रकाश आया होता है जो अपना काम कर रहा था। क्रांति अंदर जाकर बॉडी को देखती है और उसकी नज़र जाती है दीवार पर लगे हुए खून पर और वो रंगा से कहती है कि दरवाजे के पास खड़े होने के लिए और उसे समझाती है कि तुम्हारे आसपास खून के छींटे लगे हुए हैं, लेकिन तुम्हारे पीछे खून का कोई निशान नहीं है। मतलब कि जब चार्ल्स ने खुद को गोली मारी, तब दरवाजे के पास कोई तो खड़ा था, जो ये सब होते हुए देख रहा था। क्रांति मैरियन से जाकर बात करती है और वो भी रोते हुए बता रही थी कि कैसे चार्ल्स के परिवार में सब मरने लगे थे। दस दिन के अंदर तीन लोगों की जान चली गई। क्रांति उसे पूछती है कि कंट्री मेड गन आपके पति के पास कहाँ से आया? मैरियन कहती है, ये तो मुझे भी खुद नहीं पता। क्रांति के लिए ये क्राइम सीन बहुत ही अलग है, क्योंकि यहाँ पर हर जगह अखबार के टुकड़े पड़े हुए हैं। मैरियन कहती है कि चार्ल्स की माँ के गुजरने के बाद वो अखबार के टुकड़े को कलेक्ट करने लगता था, जैसे कि वो पागल ही हो गया हो। चार्ल्स का फ़ोन अनलॉक हो जाता है और रंगा बताता है कि उसके मरने से पहले सागर नाम के आदमी ने उसे कॉल करने की कोशिश की थी। समाचार ऑफ़िस में अमृता चार्ल्स के मरने की खबर को देख रही थी और उसे भी झटका लगता है ये सब देखकर। चंद्रमूर्ति अंदर आता है और अमृता से कहता है कि क्या तुम सागर के साथ मेरा अपॉइंटमेंट फिक्स कर सकती हो? मुझे उससे बात करना है। अमृता कहती है वो अपॉइंटमेंट फिक्स कर देगी। फिर जब सागर अपने ऑफ़िस में आता है तो अमृता उस पर चिल्लाने लगती है कि मैंने तुमसे कहा था उसे बात करने के लिए, लेकिन तुमने तो उसे मार ही डाला। सागर कहता है कि मैंने उसे मारा नहीं। वो बताता है कि जब मैं वहाँ गया तो वो अपने हाथ में गन लेकर खड़ा था और उसने खुद को गोली मारी। ये सुनकर अमृता भी शॉक्ड हो जाती है और वो उसे कागज़ का टुकड़ा दिखाता है जिसमें वही ड्राइंग बना हुआ था और ये सब कुछ उस ड्राइंग के जैसा ही हुआ। उसे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर ये सब हो क्या रहा है। सागर पर इल्ज़ाम लगाने को लेकर अमृता उसे माफ़ी मांगती है, लेकिन फ़िलहाल सागर को कल होने वाले पेपर लॉन्च पर ध्यान देना होगा क्योंकि उस इवेंट में मिनिस्टर साहब भी आने वाले हैं। फिर वहाँ तीन जर्नल स्टूडेंट आते हैं और उनमें से एक सत्या होता है, जो सागर को अपने कॉलेज में चीफ गेस्ट के तौर पर बुलाना चाहता है और वो उन्हें गिफ्ट भी देता है और वो लोग सागर को अपना इंस्पिरेशन मानते हैं। सत्या कहता है कि वो इस कंपनी को ज्वाइन करना चाहता है इंटर्न के तौर पर और वो अपना बायोडाटा सागर को दिखाता है। पुलिस स्टेशन में अजय घोष सिग्नेचर करने के बहाने ट्रक ड्राइवर को अंदर आकर बहुत पीटता है। इतना पीटता है कि वो भी थक गया था।
वो ड्राइवर से कहता है सच कबूल कर लेने के लिए, लेकिन ड्राइवर गिड़गिड़ाता है कि मैंने तो कुछ भी नहीं किया। अजय घोष देखता है कि ड्राइवर का एक सोने का दांत है और उसे टॉर्चर करने के लिए वो उसके सोने का दांत जबरदस्ती निकाल लेता है। सागर चार्ल्स के फ्यूनरल में पहुंचता है और वो भी एक चर्च में, और वहाँ वही पीले रंग का रेनकोट रखा हुआ था। क्रांति भी इसी चर्च में थी और वो पीछे मुड़कर सागर को देखती है। सागर क्रांति से बात करने ही जा रहा था कि तभी वो देखता है कि वही पीले रेनकोट वाला आदमी अपने बाइक से वहां से निकल जाता है। सागर जब अपने घर में होता है तो क्रांति उसे पूछताछ करने के लिए उसके घर पहुंच जाती है और वो सागर से चार्ल्स के बारे में पूछने लगती है। तो सागर बताता है कि दो साल से वो दोनों दोस्त थे, एक साथ उन्होंने बहुत काम किया है। क्रांति उसे पूछती है कि आपने चार्ल्स को कल आठ बार मिस कॉल किया, आखिर ऐसा क्यों? सागर कहता है क्योंकि वो बहुत डिप्रेस रहता था, मुझे बस उसकी फिक्र थी। क्रांति उसे पूछती है क्या तुम कल रात चार्ल्स से मिलने के लिए गए थे? सागर कहता है नहीं। क्रांति उसे उस कॉन्ग्रेचुलेशन कार्ड के बारे में पूछती है जो उसे पता है, वही जिसमें सागर चार्ल्स के पीठ पर छुरा घोप रहा था, जिस पर सागर बात छुपाने की कोशिश करता है और कहता है कि वो तो बस ऐसे ही मजाक करता है मेरे साथ। क्रांति उसे पूछती है कि आप कल सारा दिन कहाँ थे? सागर कह देता है कि वो अपनी पर्सनल असिस्टेंट अमृता के साथ था, वो कुछ नया मशीन चेक कर रहे थे। और क्रांति कहने लगती है कि प्रिया ने बताया कि कल रात आप बहुत लेट से घर आए थे, लेट से आने के बाद भी आपने अपने कपड़े खुद धोए, वो भी शादी करने के बाद पहली बार, आपको खुद अपने कपड़े धोने की जरूरत क्यों पड़ गई? जिस पर सागर बहाना मारने लगता है कि मशीन से तेल गिर गया था और तेल का दाग तुरंत जाता नहीं है, इसलिए मैंने जल्दी अपने कपड़े को धो डाला। क्रांति तुरंत रंगा को कॉल करती है और उसे कहती है कि एक मिनट के अंदर देखो कि सागर अमृता को कॉल करता है या नहीं। इसीलिए रंगा साइबर क्राइम कॉल करता है और जैसा कि क्रांति को शक था, सागर अमृता को कॉल करता है और उसे बता देता है कि क्रांति नाम के इंस्पेक्टर चार्ल्स के केस को इन्वेस्टिगेट कर रही है और अगर वो तुमसे पूछे तो बता देना कि कल पूरे दिन मैं तुम्हारे साथ था। रंगा क्रांति को फोन करके बता देता है कि एक मिनट के अंदर ही सागर ने अमृता को कॉल किया। क्रांति को लगने लगता है कि सागर ने उसे झूठ कहा है कि कल वो अपने ऑफिस में नहीं था। क्रांति रंगा से कहती है उस गन के बारे में पता करो। पुलिस स्टेशन में घोष देखता है कि उसने ट्रक ड्राइवर को इतना टॉर्चर किया है कि वो ट्रक ड्राइवर मर गया। ये खबर वो सागर को कॉल करके बता देता है। सागर काफी गुस्सा हो जाता है, लेकिन पुलिस ऑफिसर कहता है कि ऐसा होते रहता है, अगर आपके पास कोई जगह है तो मैं बॉडी को वहीं दफना देता हूँ। सागर कहता है मेरा उस बॉडी से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन घोष कहता है कि इस सब में आपने मुझे घसीटा है, आपको आना तो पड़ेगा। अजय गुस्से में फोन काट देता है। रात के ग्यारह बजे शहर के बाहर जाकर अजय घोष ट्रक ड्राइवर के बॉडी को एक घर के अंदर जाकर फेंक देता है। फिर से वो सागर को आधी रात में कॉल करता है और बताता है कि उसने बॉडी को डंप कर दिया और उसने बॉडी को डंप किया है सागर के फार्म हाउस में, वो भी जनरेटर रूम में। और घोष कहता है कि अब मेरा इस बॉडी से कोई लेना देना नहीं है, अब जो करना है आप संभालिए। ये सुनकर सागर घबराने लगता है, इसलिए सागर तुरंत अपने फार्म हाउस पहुंच जाता है और जनरेटर रूम से उस ड्राइवर की डेड बॉडी उसे मिलती ही नहीं, लेकिन उसे हर जगह खून लगा हुआ मिलता है। मतलब कि वो ट्रक ड्राइवर ज़िंदा था, जिसे देखकर सागर बहुत ज़्यादा घबरा जाता है। वो ट्रक ड्राइवर एक नोकीली चीज़ के ऊपर गिर कर मर जाता है और उसके पेट से एक अखबार का टुकड़ा निकलता है। और उस अखबार के टुकड़े में ये लिखा हुआ था कि सागर के फार्म हाउस में जिस ट्रक ड्राइवर ने एक्सीडेंट किया उसकी डेड बॉडी मिली है, जिसे देखकर सागर का तो होश ही उड़ जाता है। इसलिए वो डर के मारे उस ट्रक ड्राइवर के बॉडी को अपने फार्म हाउस से निकाल कर बाहर अपने मिस्टर रेड्डी के खाली ज़मीन में दफन कर देता है। इसके बाद वो अपने घर का साफ़ सफ़ाई करता है ताकि ट्रक ड्राइवर के यहाँ होने का सबूत किसी को ना मिले। रंगा क्रांति को आरिफ नाम के वेपन डीलर से मिलाता है, जो भी वैसे ही कंट्री गन बनाता था। अब वो गन का धंधा नहीं करता। क्रांति उसे गन का फ़ोटो दिखाती है, जिस पर वो डीलर कहता है कि शायद उड़ीसा में या फिर बिहार या यूपी में ऐसा गन मिलता है। वहाँ से गन लाने का काम ट्रक ड्राइवर का होता है और क्रांति सारे ट्रक ड्राइवर का फ़ोन नंबर रंगा से निकालने के लिए कहती है। इसके बाद वो उस इलाके में सारे ट्रक ड्राइवर से मिलती है और रंगा और क्रांति ट्रक ड्राइवर कोटी के घर भी जाते हैं, जिससे सागर के गाड़ी का एक्सीडेंट हुआ और उसकी पत्नी से मिलते हैं, जो बताती है कि उसके पति को अरेस्ट कर लिया गया था क्योंकि एक गाड़ी से उसका एक्सीडेंट हो गया और वो रात भर पुलिस स्टेशन में ही था। क्रांति की नज़र जाती है औरत के सोने के ज्वेलरी पर। वो औरत कहती है कि उसका पति अभी तक घर नहीं लौटा। क्रांति उसके घर की तलाशी लेने लगती है और अंदर क्रांति देखती है कि एक ट्रक ड्राइवर के घर में स्मार्ट टीवी है, स्मार्टफ़ोन है, वॉशिंग मशीन है, बच्चों के इंग्लिश मीडियम के किताबें हैं। इस पर उसे कुछ सही नहीं लगता। उसे शक होने लगता है और क्रांति ये सब देखकर कहने लगती है कि एक ट्रक ड्राइवर की इनकम से ये सब होना पॉसिबल नहीं है। मतलब कि ज़रूर कोटी बंदूक की डीलिंग करता था। सागर अपने घर में उस अखबार के टुकड़े को देखकर काफ़ी परेशान होता है। तभी उसकी पत्नी पूछने लगती है कि कल रात जो आपने कपड़े पहनकर बाहर निकले थे वो कहाँ है? असली में सागर ने उस कपड़े को डस्टबिन में फेंक दिया है। प्रिया को एक शर्ट मिलता है जो सागर ने अपने फार्म हाउस में छोड़ा था, जिस पर प्रिया पूछती है कि ये शर्ट यहाँ क्या कर रहा है? क्या कल आप फार्म हाउस गए थे? तभी प्रिया के पेट में दर्द होने लगता है, लेकिन ये तो बस उसका बच्चा लात मार रहा था, जिस पर दोनों काफ़ी खुश होते हैं। सागर जब पार्किंग लॉट में आता है तो उसे फिर से एक अखबार का टुकड़ा देखने को मिलता है। प्रिया की नौकरानी कामाक्षी एक न्यूज़ देख रही थी जिसमें योगेश नाम के आदमी के बारे में बताया जा रहा था कि उसके साथ भी वही हो रहा है जो सागर के साथ हो रहा है और उसे भी अखबार के टुकड़े मिलते हैं और उनके साथ अनहोनी घटनाएँ हो रही हैं। प्रिया गुस्सा करके कहती है, टीवी बंद करो, ये सब भूत वाली खबरें मेरी बेटी के सामने मत देखो। कामाक्षी कहती है, भूत असली में होते हैं। प्रिया को उसका दोस्त अश्विन कॉल करता है जो बताता है कि उसने इंश्योरेंस के पैसे पाने के लिए अपने हॉस्पिटल में ही आग लगा दिया, लेकिन गलती से चिल्ड्रन वार्ड में चार बच्चों की मौत हो गई। अब उसे समझ नहीं आ रहा कि वो करे क्या। प्रिया ये सब कवर अप करने के लिए कहती है कि अगर तुम अच्छा खासा पैसा खर्च कर सकते हो तो मैं तुम्हारी मदद कर सकती हूँ और मुझ पर भरोसा रखो, न्यूज़ चैनल इस हादसे को टेलीकास्ट नहीं करेंगे। रंगा क्रांति को बताता है कि कोटी ने जिस गाड़ी को ठोका था वो सागर की थी। दमदम ढाबा के सामने एक्सीडेंट हुआ था। किसी को नुकसान तो नहीं हुआ, बस उनका कुत्ता मर गया। क्रांति सब इंस्पेक्टर अजय घोष से मिलने के लिए पहुँच जाती है और देखते हैं कि घोष को बहुत ज़्यादा जुकाम हो गया था। कल बारिश में जो वो निकला था, लाश को ठिकाने लगाने के लिए। क्रांति उसे अपने इन्वेस्टिगेशन के बारे में बताती है और कहती है कि अब बस एक ही ट्रक ड्राइवर से बात करना बाकी है और वो है कोटी। आपने उसे अरेस्ट किया है, वो है कहाँ? घोष घबराने लगता है और कहता है कि मैंने तो उसे छोड़ दिया। और वो फिर से कंप्लेंट की कॉपी दिखाता है, लेकिन क्रांति कहती है कि कोटी के पत्नी ने कहा कि वो तो अभी तक घर ही नहीं लौटा। वहाँ कांस्टेबल आता है और घोष उसे कहता है, गाड़ी में डीजल भरवा दो। कांस्टेबल कहता है, कल ही तो टैंक फुल करवाया था। अजय उसे वहाँ से भगा देता है। क्रांति उसे पूछती है कि सागर ने आपको एक लाख रुपए क्यों भेजे? अजय झूठ कहने लगता है कि मैं तो बस अपने परिवार के लिए मैंने उसे पैसे मांगे थे, जो मैं उसे लौटा दूँगा। इसके बाद वो तीनों जाते हैं एक्सीडेंट वाले ट्रक को देखने के लिए और विंडशील्ड पर न्यूज़पेपर लगा हुआ था, जिस पर क्रांति भी सोचने लगती है कि आखिर ये सब हादसे में न्यूज़पेपर का चक्कर क्या है। ट्रक के अंदर रंगा को कुछ नहीं मिलता, लेकिन तभी क्रांति की नज़र पड़ती है डीजल टैंक पर, जिसमें डीजल मिडल में नहीं लिखा हुआ था और वो देखती है कि कोने में वेल्डिंग किया हुआ था, मतलब कि थोड़ा सा जगह एक्स्ट्रा है, मतलब कि अंदर एक सीक्रेट कंपार्टमेंट है और चेक करने पर उस कंपार्टमेंट में उन्हें कंट्री गन यानी कि देसी कट्टे मिलते हैं। क्रांति श्योर हो जाती है कि कोटी बंदूक की स्मगलिंग करता था और घोष की बातों पर भी उसे बिल्कुल भी भरोसा नहीं है। जब वो एक ट्रैफ़िक सिग्नल के पास पहुँचते हैं तो वहाँ एक सीसीटीवी कैमरा पुलिस स्टेशन के तरफ़ फेस कर रहा था। क्रांति कहती है कि मुझे उसका फुटेज चाहिए। सागर अपने ऑफ़िस में इवेंट की तैयारी कर रहा था और आज मिनिस्टर भी आने वाले हैं, तो वहीं एम्प्लॉयज़ के सारे बच्चों को एक कमरे में बंद करके रखा जाता है ताकि वो नीचे पार्टी में डिस्टर्ब न करे। मिनिस्टर आकर न्यूज़पेपर समाचार का उद्घाटन करते हैं और सागर से बात कर रहे होते हैं और सागर कहता है कि मैं चाहे जिस भी न्यूज़पेपर के लिए काम करूँ, सपोर्ट हमारा हमेशा आपका ही रहेगा। लेकिन मिनिस्टर को डर है कि इस बार अपने कॉन्स्टिट्यूएंसी में वो हार सकता है क्योंकि ऑपोजिशन है प्रोफेसर विजय कुमार। वो सागर से कहता है कि तुम उसके बारे में कुछ भी कहानी बनाओ, वो जीतना नहीं चाहिए। सागर कहता है मैं सबको संभाल लूँगा। फिर वो लोग जाते हैं पूजा करने के लिए और वहाँ फूल पत्ते अखबार के टुकड़े के ऊपर रखे हुए थे, जिसे देखकर सागर थोड़ा घबराने लगता है। तेज हवा चलने के कारण कागज़ उड़ जाता है और दिया बुझ जाता है। सागर पागलों की तरह अखबार के टुकड़े को चेक करने लगता है, जो मिनिस्टर को भी काफ़ी अजीब लग रहा था। सागर अपने केबिन में जाकर न्यूज़पेपर के टुकड़ों को देखने लगता है तो वहीं एम्प्लॉयज़ के बच्चे डस्टबिन से न्यूज़पेपर के टुकड़े निकालकर खेलने लगते हैं। चंद्रमूर्ति देखता है कि न्यूज़पेपर में कुछ कलम्स खाली रह गए हैं, जिस पर वर्कर कहता है कि ये तो सागर सर ने हमसे कहा था खाली रखने के लिए। इसके बारे में चंद्रमूर्ति सागर से जाकर बात करता है और पूछता है कि जगह खाली रखने की वजह क्या है। सागर कहता है मिनिस्टर की पार्टी ने इन कलम्स को खरीद लिया है। चंद्रमूर्ति चौंक जाता है और कहता है कि ये कोई ज़मीन है क्या कि कोई भी खरीद सकता है, हम अपना आर्टिकल बेच नहीं सकते। जिस पर दोनों के बीच बहस हो जाती है और सागर कहने लगता है कि अगर हम सिद्धांत पर चलते रहेंगे तो हम कमाएँगे कैसे और बाकियों को सैलरी कैसे देंगे। चंद्रमूर्ति ऐसे लोगों के साथ काम नहीं करना चाहता जो भ्रष्ट हो गया हो और सागर उसे साफ़ साफ़ कह देता है कि अगर काम नहीं करना तो यहाँ से निकल जाइए। सागर बाहर में वही पीले रेनकोट वाले आदमी को देखता है तो वहीं एक बच्चा न्यूज़पेपर का हवाई जहाज़ बनाकर फेंकता है जो सीधा सागर के केबिन में आकर गिरता है और उसमें राशिफल लिखा हुआ था मिथुन के बारे में, जो राशिफल सागर का भी है। लिखा हुआ था कि आपका होने वाला बच्चा माँ के कोख में ही मर जाएगा।
सागर घबराने लगता है। तभी उसे प्रिया का फोन आता है। प्रिया दर्द में कांप रही थी, उसका बहुत खून बह गया था। नौकरानी कामाक्षी सागर को बताती है कि बारिश का पानी घर के अंदर आ गया था और प्रिया सीढ़ी से फिसल कर गिर गई। सागर भागते हुए हॉस्पिटल पहुंचता है तो नर्स बताती है कि गिरने के वजह से पैर में चोट लगी है, लेकिन आपका बच्चा सुरक्षित है। लेकिन तभी सागर की नजर पड़ती है बगल वाले रूम में जहां अमृता एडमिट होती है। लगता है उसके साथ भी कोई हादसा हुआ है। सागर उसे पूछता है कि आखिर तुम्हारे साथ क्या हुआ। अमृता रोते हुए कहने लगती है कि मैं हमारे बच्चे को बचा नहीं पाई, मैं प्रेग्नेंट थी और वो सागर को गले लगाकर रोने लगती है और सागर भी शॉक्ड हो जाता है। अब कहानी जाती है तीन साल पहले न्यू दिल्ली में। हम सागर और अमृता को देखते हैं जो एक घोटाले के बारे में बात कर रहे थे और अगर वो एक्सपोज उन्हें कर देते हैं तो उन दोनों को बहुत फायदा होगा। लेकिन सागर अमृता से पूछता है कि थोड़ी दूर की सोचो, हमारे न्यूज़पेपर को इससे क्या फायदा मिलता है। वो कहता है कि उसने एक मंत्री से डील किया है और उन्होंने अखबार में हमारे बहुत सारे स्लॉट्स खरीदे हैं जिसके लिए हमें बहुत सारे पैसे भी मिलेंगे। तभी अमृता देखती है कि उनका फ्लाइट कैंसिल हो गया और अगला फ्लाइट कल सुबह है, इसलिए तब तक के लिए वो एक होटल में जाकर रहते हैं। लेकिन फ्रेश अप होने के बाद दोनों मिनिस्टर से होने वाले डील को सेलिब्रेट करते हैं और अमृता बहुत खूबसूरत भी लग रही थी और सागर उसे देखते ही जा रहा था। दोनों वाइन पीते हैं और सागर अमृता से उसके हस्बैंड के बारे में पूछता है तो अमृता कहती है कि वो नेवी में है और वो अक्सर दस महीने अपने ड्यूटी में ही रहते हैं। वो बताने लगती है कि कैसे उसका पति शादी के बाद उसे मारता पीटता था। अमृता को लगता है कि उसका पति कभी भी घर ही ना आए। सागर अमृता का मूड ठीक करने के लिए उसे डांस करने के लिए कहता है। इसके बाद दोनों कमरे में आकर इंटीमेट होने लगते हैं और ऐसी गलती के वजह से अमृता प्रेग्नेंट हो गई थी। प्रेजेंट में अमृता बताती है कि आज तक मुझे पता ही नहीं था कि मैं प्रेग्नेंट हूँ। सागर हैरान हो गया था और वो काफी गुस्से में भी था। वो अमृता से पूछता है, क्या तुम श्योर हो कि ये बच्चा मेरा ही है? अमृता हैरान हो जाती है कि सागर ऐसे कैसे पूछ सकता है। सागर उसे माफी मांगता है और पूछता है कि तुम्हें ये चोट कैसे लगी। फिर हम जाते हैं छह घंटे पहले के फ्लैशबैक में जब अमृता को पता चलता है कि वो प्रेग्नेंट है। वो काफी घबरा गई थी और तभी अचानक बिन बताए उसका पति घर आ जाता है। वो दो हफ्तों के बाद आने वाला था, लेकिन वो अभी आ गया सरप्राइज देने के लिए। वो वॉशरूम चला जाता है, लेकिन उसके हाथों प्रेगनेंसी किट लग जाता है, जिसे देखकर उसका पति बहुत ज्यादा गुस्सा हो गया था। वो अपनी पत्नी अमृता को बहुत पीटता है, मार मार कर खून निकाल देता है। सागर अमृता को न्यूज़पेपर का टुकड़ा दिखाता है जिसमें लिखा हुआ था कि सागर का बच्चा अपनी माँ के कोख में ही मर जाएगा। उसे लग रहा था कि प्रिया के कोख में उसका बच्चा मर जाएगा, लेकिन उसे अब राहत मिलती है कि अमृता भी प्रेग्नेंट है। मतलब कि सागर को अमृता के बच्चे का कोई फिक्र नहीं है, वो मर जा चलेगा, लेकिन प्रिया के बच्चे को कुछ नहीं होना चाहिए। वो उसे अपना क्रेडिट कार्ड पकड़ा देता है हॉस्पिटल के खर्चे के लिए और वहां से चला जाता है। अमृता रोते हुए बाहर निकलती है और दूसरे कमरे में जाकर देखती है कि सागर और उसकी पत्नी प्रिया बहुत खुश थे। तभी एक नर्स जाकर उसे वापस अपने कमरे में ले जाती है। अमृता उस नर्स को पैसे देती है और कहती है, तुम्हें मेरे लिए एक काम करना होगा। प्रिया वापस घर आती है और अंजलि भी अपनी माँ के लिए बहुत ज्यादा फिक्र कर रही थी। घर में अंजलि के दोस्त आए होते हैं और वो सारे दोस्त और नौकरानी कामाक्षी एक साथ भूत वाले वीडियो यानी कि यूट्यूब चैनल में एक वीडियो देख रहे थे।
सागर घोष से मिलने के लिए जाता है और उसे पूछता है कि तुमने उस बॉडी के साथ क्या किया? सागर कहता है, मैंने दफना दिया। घोष उसे बता देता है कि थोड़ा सा केयरफुल रहना क्योंकि डीसीपी क्रांति उस ट्रक ड्राइवर को पूरे शहर में ढूंढ रही है। इसके बाद सागर सारे पुराने न्यूज़पेपर के टुकड़े घोष को दिखाने लगता है, जो हादसे होने से पहले उसे मिला करते थे। घोष को यकीन नहीं हो रहा था, लेकिन तभी उसे सागर एक और टुकड़ा दिखाता है, जिसमें लिखा हुआ था कि ट्रक ड्राइवर को मार दिया गया है। उसके मुँह से सोने का दांत निकाल लिया गया था। घोष ने ये बात किसी को नहीं बताई थी और इसीलिए वो थोड़ा सा घबरा जाता है। घोष बता देता है कि उसके मुँह से उसने सोने का दांत निकाला था। सागर सोचता है कि आखिर उस ट्रक ड्राइवर के पेट के अंदर से ये कागज़ का टुकड़ा निकला कैसे? घोष बताने लगता है कि टॉर्चर के समय वो बहुत चिल्ला रहा था, इसलिए उसने न्यूज़पेपर उसके मुँह में ठूंस दिया था। वो जाकर डस्टबिन को चेक करते हैं, लेकिन वहाँ उन्हें कागज़ नहीं मिलता। घोष अपने कांस्टेबल से पूछता है कि वो न्यूज़पेपर के टुकड़े कहाँ गए? कांस्टेबल कहता है कि वो तो पान वाला लेकर आता था, हम लोग पान खाकर डस्टबिन में फेंक देते थे। सागर घोष को बताता है कि कोई तो है जो मेरे फैमिली को टारगेट कर रहा है और मुझे तुम्हारी ज़रूरत है, तुम्हें जितने पैसे चाहिए मैं दूँगा। सागर घोष को न्यूज़पेपर के टुकड़े का फ़ोटो भेज देता है, लेकिन वो देखता है कि कुछ अक्षर उल्टे लिखे हुए हैं। रंगा और क्रांति पहुँचते हैं ट्रैफ़िक पुलिस कंट्रोल रूम और वहाँ सभी पुलिस स्टेशन के सामने वाले सीसीटीवी का फुटेज देखते हैं और क्रांति को उस फुटेज में ट्रक ड्राइवर दिख जाता है, लेकिन बारिश होने के कारण कुछ भी क्लियर नज़र नहीं आ रहा था। वहाँ एक और आदमी था जो असली में पुलिस ऑफिसर घोष है, वो ट्रक ड्राइवर को अंदर ले जाता है, लेकिन चेहरा साफ़ ना दिखने के कारण दोनों को कुछ समझ नहीं आ रहा था। फिर रात हो जाती है, दस बजकर अठारह बज जाते हैं, लेकिन अभी तक ट्रक ड्राइवर पुलिस स्टेशन से बाहर ही नहीं निकला। रात में जब अजय घोष अपने घर जाने के लिए निकलता है तो उसे अपने घर जाने के लिए लेफ़्ट टर्न लेना चाहिए था, लेकिन वो तो सीधा चला जाता है। क्रांति सोचती है कि आखिर वो जा कहाँ रहा था, अगर अपना घर नहीं गया तो वो गया कहाँ। तभी उसे याद आता है कि घोष ने अपने कांस्टेबल को कहा था गाड़ी में डीजल भरवाने के लिए, मतलब कि घोष ने उस रात कहीं दूर ट्रैवल किया था। क्रांति रंगा से कहती है कि उस रात घोष कहाँ गया था, जीपीएस ट्रैक करके पता लगाओ। इसके बाद दोनों पहुँचते हैं सर्विस प्रोवाइडर के पास, जिस कंपनी का सिम घोष यूज़ करता है, और वहाँ का एम्प्लॉय उन दोनों को घोष के बारे में सब कुछ बता देता है। वो कहता है कि घोष बयालीस किलोमीटर ट्रैवल करके एक जगह पहुँचा था और वहाँ वो करीब सैंतालीस मिनट तक था। उसके बाद वो अपना क्वार्टर वापस लौट आया। आधी रात में सागर निकला था उसी जगह जाने के लिए और वो भी करीब वहाँ साढ़े तीन घंटा तक था। मतलब कि दोनों एक के बाद एक सेम जगह पर गए थे, मतलब कि उस जगह कुछ तो हुआ है। क्रांति और पूरी पुलिस फोर्स वारंट लेकर सागर के फार्म हाउस चेक करने के लिए पहुँचती है और उसकी माँ सागर को कॉल करके बता देती है कि, कि यहाँ पुलिस पहुँच गई है तुम्हारे फार्म हाउस को चेक करने के लिए। वो किसी मिसिंग इंसान को ढूंढ रहे हैं। वो घर का एक एक कोना ढूंढ लेते हैं लेकिन उन्हें अंदर कुछ नहीं मिलता। क्रांति बाहर आकर कचरा चेक करती है और उन्हें ब्लीच का डब्बा मिलता है। फिर वो पहुँचते हैं जनरेटर वाले रूम में जहाँ ट्रक ड्राइवर गिरकर मर गया था और वहाँ उन्हें दिखता है कि अभी अभी पेंट किया गया है क्योंकि सारे खून के धब्बे ढकने के लिए सागर ने पेंट कर दिया। क्रांति समझ जाती है कि यहाँ सब कुछ अच्छी तरह से साफ़ किया गया है, जरूर कुछ छुपाने के लिए। क्रांति को लगने लगता है कि जरूर यहाँ पर ट्रक ड्राइवर को बांध करके रखा गया होगा। जब उसने भागने की कोशिश की उसे मार दिया गया। जरूर यहाँ हर जगह खून फैला होगा, इसलिए साफ सफाई किया गया है और उसके बॉडी को डिस्पोज कर दिया गया होगा। स्ट्रीट लाइट ऑन होने के वजह से वो रास्ते पर नहीं गए होंगे, जरूर वो अंधेरे के तरफ गए होंगे। क्रांति को गहरे पैर के निशान देखने को मिलते हैं। क्रांति को लगने लगता है कि यहाँ से जो भी गया होगा वो कोई भारी बोरी उठाकर चल रहा था या फिर कोई डेड बॉडी, क्योंकि बाउंड्री पर थोड़े बहुत खून के निशान लगे थे। फिर जैसे ही वो दीवार क्रॉस करके दूसरी तरफ जाते हैं रेड्डी के जमीन पर, वहाँ उन्हें डेड बॉडी मिल जाती है। सागर के अपार्टमेंट में एक फूड डिलीवर करने वाला आता है और वो खाना अखबार में लिपटा हुआ था। सारे बच्चे आकर खाना लेकर चले जाते हैं और मिट्टी खोद कर बॉडी को निकाला जाता है। तो वहीं बच्चे सभी भूत वाला वीडियो देख रहे थे। तभी अंजलि को उसकी माँ प्रिया नीचे बुलाती है और कहती है अपना कपड़ा चेंज कर लो। अंजलि अपना ड्रेस चेंज करने के लिए जाती है, लेकिन उसका ड्रेस अटक जाता है और वो लिफ्ट के सामने जाकर खड़ी हो जाती है क्योंकि उसे कुछ नजर ही नहीं आ रहा था। लिफ्ट का दरवाजा खोलता है लेकिन लिफ्ट वहां पर था ही नहीं। प्रिया और सागर अपनी बेटी को ढूंढ रहे थे क्योंकि वो घर में थी ही नहीं। तभी सागर को न्यूज़पेपर का टुकड़ा मिलता है और वो बाकी के टुकड़ों को ढूंढने लगता है और उसमें एक टुकड़ा में लिखा हुआ था कि सागर की छह साल की बेटी अंजलि की मौत हो जाएगी क्योंकि वो लिफ्ट एरिया में गिर जाएगी और लिफ्ट चालू हो जाएगा तो अंजलि मर जाएगी। अंजलि को देखते हैं जो नीचे लिफ्ट में गिर गई थी, उसके सिर से खून बह रहा था। सागर दौड़ते हुए जाकर अपने गार्ड से कहता है लिफ्ट को बंद करो, किसी को चढ़ने मत देना। लेकिन गार्ड के बंद करने से पहले ही कोई लिफ्ट में चढ़ जाता है और लिफ्ट ऊपर आने लगती है और सागर को समझ नहीं आ रहा था कि वो करे क्या। जैसे लिफ्ट खुलता है सागर देखता है कि उसकी बेटी मर चुकी है। तो वहीं पुलिस जब मिट्टी खोदकर बॉडी को निकालती है तो उन्हें पता चलता है कि ये कोई इंसान नहीं बल्कि कुत्ते की डेड बॉडी है और ये सागर का कुत्ता है। तो वहीं सागर अपनी बेटी अंजलि का अंतिम संस्कार करता है और उसके अस्थियों को नदी में बहा देता है। तभी उसे बाइक की आवाज सुनाई देती है और वो पीले रेनकोट वाला आदमी उसे देख रहा था और वो भागते हुए उसके पास जाता है, लेकिन वो आदमी निकल जाता है। कुत्ते के डेड बॉडी को देखकर क्रांति का थ्योरी ही बदल जाता है और उसे लगने लगता है कि शायद जनरेटर रूम में कुत्ते का डेड बॉडी होगा और उसी का खून पूरे कमरे में फैल गया होगा और कोटी फिलहाल अपने किसी दोस्त के घर पे होगा अभी, जैसा कि उसके पत्नी ने कहा था। लेकिन उन्हें अभी भी ये पता लगाना होगा कि चार्ल्स की जब मौत हुई थी तो उसके पीछे खड़ा कौन था। अंजलि के जाने के बाद उसकी माँ प्रिया का बहुत बुरा हाल था। उनके घर में एक कुरियर आता है, नौकरानी पार्सल को खोलती है जिसे देखकर वो दंग रह जाती है। प्रिया भी देखकर डर जाती है। जब सागर घर आता है तो गुस्से में प्रिया उसे कहती है तुम्हारे लिए कुरियर आया है। सागर देखता है कि उस डिब्बे में अजन्मे बच्चे का शरीर था। वो पार्सल आया था अमृता की तरफ से और ये उसी का मरा हुआ बच्चा है। अमृता के तरफ से एक लेटर भी आया है और सच जाने के बाद प्रिया पूरी तरह से टूट चुकी है कि अमृता का ये बच्चा किसी और का नहीं बल्कि सागर का है। प्रिया सागर को थप्पड़ लगाती है और उस पर बहुत गुस्सा करती है और उसे घर से बाहर निकाल देती है। अमृता हॉस्पिटल में थी और उसे सागर का फोन आता है, लेकिन अब वो फोन ही नहीं उठाती।
सागर अपने फार्म हाउस जाता है अपने मम्मी पापा के साथ रहने के लिए और अपनी माँ से कहता है, मेरे कमरे में मत आइएगा, मैं काम कर रहा हूँ। और अपने कमरे में वो न्यूज़पेपर का टुकड़ा बिखेर कर सभी टुकड़ों को चेक करने लगता है। फिर वो अपने किसी जान पहचान संदीप को फोन करता है और कहता है कि मैं तुम्हें एक बाइक का नंबर भेजता हूँ, उसके बारे में डिटेल मुझे बताओ। फिर हम उस पीले रेनकोट वाले को देखते हैं जो असली में एक औरत है और वो औरत कोई और नहीं बल्कि वही है जो घोस्ट शैडो नाम का यूट्यूब चैनल चलाती है, जो वीडियो अंजलि देखा करती थी। और वो एक स्कूल में आती है जहां उसकी टीम काम कर रही है। वहां कुछ लोग आते हैं उसका इंटरव्यू लेने के लिए और वो बताती है कि फिलहाल वो इस स्कूल में आई है क्योंकि इस स्कूल में भूतों को देखा गया है, ये स्कूल हॉन्टेड है। फिर वो अपने गैजेट के बारे में बताती है कि लाइट ऑन हो गया तो इसका मतलब घोस्ट यहाँ पर है, अगर ये लाइट नहीं जला मतलब कि भूत यहाँ नहीं है और आज तक ये लाइट कभी नहीं जला। तभी उस लड़की की नजर पड़ती है सागर पर। फिर वो दोनों एक दूसरे से बात करते हैं और वो लड़की बताती है कि उसका नाम किरण रेड्डी है, वो यूट्यूब पर काम करती है और आत्माओं पर रिसर्च करती है। वो सागर को बताने लगती है कि चार महीने पहले रवि नाम के एक जर्नलिस्ट ने मुझे कॉल किया था, वो मुझसे मिलना चाहते थे। रवि से मिलकर उसने कहा कि मैं तुम्हें एक रियल घोस्ट स्टोरी बताऊंगा। तभी उसे एक अखबार का टुकड़ा दिखता है जिसे वो उठाता है, मतलब कि उसकी हालत भी सागर की तरह ही थी। किरण कहती है कि कई सारे जर्नलिस्ट मर रहे थे और उनकी मौतें भयानक तरीके से होती हैं, वो खुद के साथ ही ऐसा कर लेते हैं। रवि कहता है ये सब कुछ 1963 से चलते आ रहा है। पिछले साल उसका एक दोस्त संतोष मर गया और उसे एक कागज का टुकड़ा मिला जिसमें उसके पिता की मौत की खबर लिखी हुई थी। और कुछ देर के बाद रवि को खबर मिलती है कि उसके पापा मर गए, फिर उसकी बीवी मर गई और अब उसके कमरे में अखबार के टुकड़े भरे पड़े हैं और अब उसका परिवार पूरी तरह से खत्म हो चुका है। वो रोने लगता है और वो अब बेबस था, उसे नहीं समझ आ रहा कि उसे करना क्या चाहिए और वो अपना सारा रिसर्च किरण को दे देता है। रवि बताता है कि जितने भी लोग मरे हैं उनमें एक ही चीज कॉमन है और वो ये है कि वो सभी के सभी करप्ट जर्नलिस्ट हैं, बिल्कुल सागर की तरह। अगले दिन किरण बाहर आकर रवि के साथ रिसर्च करना चाहती है, लेकिन तभी उसे रवि का वॉइसमेल मिलता है जो कहता है कि उसे कुछ मिला है और वो चाहता है कि किरण इस केस को इन्वेस्टिगेट करे। किरण को डर लगने लगता है कहीं रवि अपने साथ कुछ गलत ना कर ले। जब वो रवि से मिलने पहुंचती है तो उसी वक्त रवि बिल्डिंग से कूद कर अपनी जान दे देता है। उसके हाथ में कागज का टुकड़ा था जिसमें लिखा हुआ था कि किरण मरने वाली है, लेकिन उसे अब तक कुछ नहीं हुआ। उसके बाद चार्ल्स के बारे में पता चला कि वो भी करप्ट है, इसलिए धीरे धीरे उसका परिवार मरने लगा और चार्ल्स के घर में पहली बार किरण सागर को देखी थी। फिर पता चला सागर के कुत्ते की मौत हो गई और वो समझ गई कि अगला टारगेट सागर है, क्योंकि वैसे भी सागर एक करप्ट जर्नलिस्ट है। सागर के वजह से ही मिनिस्टर अपने पोजीशन पर बरकरार हैं, जबकि उसके जहरीले शराब के वजह से कितने लोगों की जान गई। सागर ने इस खबर को कभी भी कवर नहीं किया। उस मिनिस्टर के साले के हॉस्टल में ग्यारह लड़कियों का रेप हुआ था, तीन लड़कियां मारी गईं, लेकिन इस खबर को भी सागर ने दबा दिया। और इतने दिनों से वो सागर से नहीं मिली क्योंकि किरण को डर था कि अगर वो सागर से मिलेगी तो शायद उसका नंबर लग जाए और वो सागर को रवि का रिसर्च दे देती है। फिर वो अपना न्यूज़पेपर निकालता है और कहता है कि ये सारे न्यूज़पेपर काफी पुराने हैं और इनका टेक्सचर भी काफी पुराना है और हर टुकड़े में क अक्षर उल्टा लिखा हुआ है। कोई तो है जो ये अखबार पुराने प्रेस में प्रिंट करवा रहा है, उन्हें पता लगाना होगा। जिसके बाद वो लोग पहुँचते हैं एक प्रोफेसर के पास, जिसे किरण जानती है, और वो प्रोफेसर उन्हें अस्सी साल पुराना न्यूज़पेपर लाकर दिखाते हैं, जिसमें क अक्षर उल्टा लिखा हुआ था, जिस पर प्रोफेसर बताते हैं कि ये एक तरह का कोड है। आज़ादी के समय ब्रिटिश से बचकर कुछ सीक्रेट अखबार छपा करते थे और उनमें ऐसे कोड का इस्तेमाल होता था। किरण को उसका लोकेशन मैनेजर का कॉल आता है, जो कहता है कि कल वाला वीडियो आपको आज ही शूट करना होगा। तो वहीं वो प्रोफेसर आज़ादी के समय का न्यूज़पेपर लाता है और किरण वहाँ से चली जाती है। तो वहीं उन्हें एक न्यूज़पेपर मिलता है जिसमें क अक्षर उल्टा लिखा हुआ था और उस न्यूज़पेपर का नाम था Dhootha. गूगल पर इस न्यूज़पेपर के बारे में सागर पढ़ता है तो पता चलता है कि मिस्टर सत्यमूर्ति नाम के आदमी ने इस न्यूज़पेपर की शुरुआत की थी, लेकिन उन्नीस सौ बासठ में अचानक से सत्यमूर्ति जैसे लापता हो गए। इसके बाद अखबार बंद हो गया और सत्यमूर्ति ने एक किताब भी लिखी है जर्नलिज्म के ऊपर, वही किताब जिसे पहले एपिसोड में चंद्रमूर्ति ने सागर को गिफ्ट किया था। किरण अपने नए यूट्यूब वीडियो को शूट करने के लिए एक हॉन्टेड हॉस्पिटल में आती है। बीच रास्ते में सागर एक बच्चे को कागज का नौका चलाते हुए देखता है और वो उस अखबार में लिखा हुआ था कि किरण की मौत हो जाएगी उस हॉस्पिटल में जो पंद्रह साल से बंद है। फिर हम किरण को देखते हैं जो हॉस्पिटल में अपने गैजेट के मदद से भूत को ढूंढ रही थी। तभी उसका पार्टनर उसे फोन करता है जो कहता है गैजेट में बैटरी नहीं है। वो जैसे ही बैटरी लगाती है लाइट जलने लगता है, जो कि उसके लाइफ में आज तक नहीं हुआ। किरण घबराने लगती है क्योंकि आखिरकार उसका सामना असली भूत से होने वाला है और तभी अचानक फायर एक्सटिंग्विशर खुल जाता है और उसे धक्का देकर पीछे नुकीले चीज के ऊपर फेंक देता है, जिससे किरण मर जाती है। सागर तुरंत उस बंद हॉस्पिटल में पहुंचता है और सीढ़ी पर खून बहते हुए देखता है। क्रांति को कमिश्नर की तरफ से बहुत ज़्यादा प्रेशर दिया जा रहा है और दो दिन के अंदर इस केस को सॉल्व उसे करना ही होगा। उसे कुछ समझ नहीं आ रहा, लग रहा था कुछ तो मिसिंग है। वो फोटो को देख रही थी और उसे नजर आता है बरगद के पेड़ की जड़ें, उस जगह जहां उन्हें कुत्ते की डेड बॉडी मिली थी। क्रांति कहने लगती है कि बरगद की जड़ें अक्सर जमीन के 10 से 15 फुट नीचे जाती हैं और उन लोगों ने तो बस 5 फुट की खुदाई की थी। ये जड़ें बाहर निकली हुई हैं, मतलब कि किसी ने उसी जगह 15 फुट की खुदाई की है। इतना खुदाई करने की जरूरत क्या पड़ गई। और हम देखते हैं कि सागर ने आखिर किया क्या है। उसने कुत्ते के डेड बॉडी को वापस से निकाला और मिट्टी खोदने के बाद उसने पहले ट्रक ड्राइवर के बॉडी को दफनाया, फिर मिट्टी भर के कुत्ते को दफनाया। क्रांति कहती है कि कुत्ते के बॉडी को निकालने के बाद किसी को ऐसा लगेगा ही नहीं कि नीचे और एक डेड बॉडी है। सागर चंद्रमूर्ति का दिया हुआ किताब ले लेता है और उस बुक के पब्लिशर के एड्रेस पर पहुंचता है और वहां उसे वही जर्नलिस्ट स्टूडेंट मिलता है, सत्या। उनका पब्लिकेशन का नाम है Dhootha पब्लिकेशन, जो सत्या के दादाजी सत्यमूर्ति चलाते थे, लेकिन उन्नीस सौ बासठ में सत्यमूर्ति अचानक गायब हो गए और तब से ये प्रेस बंद है। सागर सत्यमूर्ति के कमरे में जाता है, तभी सत्या के पापा चिल्लाने लगते हैं कि उस कमरे का ताला तुमने क्यों खोला। सागर बाहर आता है तो देखता है सत्या के पापा कोई और नहीं बल्कि उसके साथ काम करने वाले चंद्रमूर्ति हैं। चंद्रमूर्ति अपने बेटे को वहाँ से जाने के लिए कहता है और वो सागर के ऊपर चिल्लाने लगता है कि तुम जैसे घटिया नीच जर्नलिस्ट मेरे महान पिता के कमरे में क्या कर रहे हो? उनके किताबों को तुम हाथ मत लगाना। सागर गुस्सा हो जाता है कि क्या महान महान कहते रहते हैं। आपके पिता आपको छोड़कर चले गए इस बुरी हालत में। चंद्रमूर्ति पूछता है कि तुम्हें यह सब कैसे पता चला? वो कहता है, मुझे इंटरनेट से पता चला। चंद्रमूर्ति उसे पूछता है, इंटरनेट? तुम जर्नलिस्ट ही तो हो। तुम्हें जर्नलिज्म का उसूल तो पता होगा। हमें हर इंफॉर्मेशन को क्रॉस चेक करना पड़ता है। उसके बाद ही हम उस बारे में बात करते हैं। सागर कहता है तो फिर आप ही मुझे सब कुछ साफ़ साफ़ बता दीजिए। जिसके बाद कहानी जाती है उन्नीस सौ बासठ में। सत्यमूर्ति एक किताब का इनॉग्रेशन कर रहा था और वहाँ एमएलए राघवैया आकर भाषण देने लगते हैं, जो सत्यमूर्ति को अपना अच्छा दोस्त भी मानते हैं। वो बताने लगता है कि कैसे वो और सत्यमूर्ति मिलकर अपने Dhootha न्यूज़पेपर से ब्रिटिशर्स के नाक पर उन लोगों ने दम कर दिया था और एमएलए सत्यमूर्ति के लिखे हुए किताब की बहुत तारीफ़ भी करते हैं और उम्मीद करते हैं कि फ्यूचर जनरेशन को भी इस किताब से बहुत फ़ायदा होगा। सत्यमूर्ति भी कहने लगते हैं कि कुछ जर्नलिस्ट होते हैं जो पैसों के लालच में गलत खबर छापने लगते हैं और उनके हिसाब से पॉलिटिक्स और जर्नलिज्म कभी भी एक साथ मिलना नहीं चाहिए। उनका यही मकसद है कि पत्रकारिता कभी भ्रष्ट ना हो। फिर आखिर में बुक लॉन्च होता है और सत्यमूर्ति अपने दोस्त एमएलए राघवैया के साथ बात कर रहा था और वो भविष्य को लेकर काफ़ी चिंता करता है कि पत्रकारिता की हालत बहुत बुरी होने वाली है, क्योंकि बड़े बड़े पॉलिटिकल पार्टी पत्रकारिता से पूरी तरह उनकी आज़ादी ही छीन लेंगे। एमएलए सत्यमूर्ति को चक्रपाणी नाम के आदमी से मिलाता है, जिसने अपना नया पॉलिटिकल पार्टी खड़ा किया है और चक्रपाणी एमएलए के खिलाफ लड़ने वाला है और वो पॉलिटिकल पार्टी वही है जिसके लिए सागर अभी चापलूसी करता है। जब वो लोग घर जा रहे थे तो भूपति जो सत्यमूर्ति के लिए काम करता है, वो सत्यमूर्ति को तिरुपति जाने का टिकट देता है और भूपति कहता है कि मैं यहाँ सबको संभाल लूँगा। सत्यमूर्ति की पत्नी बहुत खुश हो जाती है। Dhootha पब्लिकेशन में पूजा हो रहा था और सत्यमूर्ति अपने काम करने वाले लोगों को बताता है कि वो तीन दिनों के लिए तिरुपति जा रहा है और यहाँ सारा काम अब भूपति संभालेगा। सत्यमूर्ति अपने पत्नी को लाइट हाउस लेकर आता है जहाँ उसने पत्रकारिता की शुरुआत की थी। वहाँ उसका पहला प्रिंटिंग प्रेस भी था, जिसकी वो लोग पूजा करते हैं। एमएलए राघवैया के घर में उसकी पत्नी को देखते हैं, जिसे वो कल के समारोह का फ़ोटो दिखाता है। फिर हम उसकी पोती को देखते हैं, जिसके पैर में पोलियो हो गया था। भूपति और चक्रपाणी एक साथ कुछ तो प्लान कर रहे हैं, जिसके लिए उन्होंने सत्यमूर्ति को तीन दिनों के लिए तिरुपति भेजा है। चक्रपाणी बताने लगता है कि राघवैया की एक नौकरानी है कल्पना, मैंने उसे अपने वश में कर लिया है और वो मेरी हर बात मानती है और कुछ ही समय वो आने वाली है और देखते हैं कि कल्पना आ जाती है और दोनों एक दूसरे को पसंद भी करते हैं। लेकिन चक्रपाणी के लिए ये बस दिखावा है। कल्पना उसके लिए राघवैया के कमरे का छिटकनी लेकर लाती है।
भूपति कहने लगता है कि आखिर इससे हम क्या करेंगे। चक्रपाणी कहता है कि हम इसी का डुप्लीकेट बनाएंगे, वो भी लोहे का, जिससे वो कुछ तो प्लान कर रहे थे ताकि चक्रपाणी इलेक्शन जीत जाए। अगले दिन वो कल्पना को चिटकनी लौटा देता है और चक्रपाणी उसे मिठाई भी देता है, कहता है सभी को बोल देना कि चुनाव के बाद मैं तुमसे शादी कर लूंगा। कल्पना तो बहुत खुश हो जाती है, लेकिन ये उसे नहीं पता था कि चक्रपाणी उसे झूठ कह रहा है। कल्पना जब घर आती है तो एमएलए राघवैया और उनका पूरा परिवार ब्रेकफास्ट कर रहा था और कल्पना सभी को लड्डू खाने के लिए देती है और उसके शादी की खबर को सुनकर सभी खुश हो जाते हैं। राघवैया कल्पना को अपने परिवार जैसा ही मानते हैं और इसीलिए उन्होंने कल्पना के लिए एक बैंक अकाउंट खुलवाया है और महीने में पैसा वो अब इसी अकाउंट में भेजते रहेंगे। कल्पना अपना अंगूठे का छाप लगा देती है और कल्पना सच में बहुत खुश थी। कल्पना खुश होकर चक्रपाणी से मिलने के लिए आती है तालाब के पास। चक्रपाणी उसे कहता है कि तुमने छिटकनी लगा दी, जिस पर कल्पना कहती है हाँ, और उसने लड्डू भी सबको खिला दिया। चक्रपाणी कल्पना को पानी में बुलाता है और उसे डुबो कर मार देता है और सामने एक चिट्ठी रख देता है और, और इसी हादसे के बारे में वो अखबार में छाप देता है। पुलिस ऑफिसर रमना तालाब के पास पहुंच जाते हैं और उन्हें वो कागज का टुकड़ा मिल जाता है। कल्पना के शरीर को निकालकर पोस्टमार्टम के लिए ले जाया जाता है। भूपति आके पूछता है कि ये सब क्या हो गया। रमना उसे बता देता है कि ये औरत राघवैया की नौकरानी थी और उस घर में इसका बलात्कार हुआ था, इसलिए ये यहाँ डूब कर मर गई। वो कहता है मुझे यकीन नहीं हो रहा राघवैया ऐसा कुछ कर सकते हैं। फिर आधी रात में चक्रपाणी राघवैया के घर पहुंच जाता है और, और अपना बनाया गया लोहे का छिटकनी चुंबक के मदद से खोल लेता है और हम देखते हैं कि परिवार के सभी लोग लड्डू खाकर मर गए थे, लेकिन चक्रपाणी और भूपति मिलकर सभी को फांसी में चढ़ा देते हैं ताकि लोगों को ये न लगे कि उन लोगों की मौत जहर खाने से हुई है। भूपति सभी लोगों को राघवैया के खिलाफ भड़काने लगता है कि हमें उन्हें छोड़ना नहीं चाहिए, कल्पना के साथ जो हुआ बहुत गलत हुआ। इसके बाद सभी पहुंच जाते हैं राघवैया के घर पर। कोई दरवाजा नहीं खोलता। पुलिस दरवाजा तोड़कर अंदर जाते हैं और उन्हें पूरा परिवार फांसी के फंदे में लटकता हुआ मिलता है और वहाँ आज का अखबार भी रखा हुआ था जिसमें कल्पना के साथ जो कुछ भी हुआ वो सब कुछ पब्लिश था। रमना सोचता है कि शायद बेनकाब होना इन लोगों से बर्दाश्त नहीं हुआ, लेकिन राघवैया की पोती वही जिसे पोलियो हुआ है वो अभी भी जिंदा है। तिरुपति से लौटने के बाद सत्यमूर्ति को भी पता चलता है कि राघवैया की नौकरानी ने खुद को मार डाला और ऐसा करने वाले राघवैया और उसका परिवार था, उन्होंने भी खुद के साथ गलत कर लिया। ये सुनकर सत्यमूर्ति तो हैरान हो जाता है। पूरे परिवार के चिता को वो जलते हुए देख रहा था। वो गुस्से में आ जाता है और भूपति के पास जाता है, लेकिन वो अपने घर पे नहीं था। उसकी पत्नी कहती है कि वो शायद चक्रपाणी के साथ होगा, आजकल दोनों बहुत मिलते हैं। सत्यमूर्ति चक्रपाणी के घर पहुंचता है और वहां वो देखता है कि भूपति, चक्रपाणी और पुलिस ऑफिसर रमना मीटिंग कर रहे थे और वो तीनों मिले हुए हैं और वो सभी सत्यमूर्ति को यकीन दिलाना चाहते हैं कि कल्पना का राघवैया के घर में बलात्कार होता था। राघवैया को रास्ते से हटाने के बाद चक्रपाणी बहुत खुश था क्योंकि अब उसे चुनाव में कोई नहीं हरा सकता, उसे अब भारी बहुमत मिलेगी और सत्यमूर्ति के अखबार को भी प्रचार के लिए वो इस्तेमाल करना चाहता है। सत्यमूर्ति छुपकर ये सब कुछ सुन रहा था और वो अपने घर आता है और अब ठान लेता है कि वो सभी को एक्सपोज करके रहेगा।
जब वो तीनों अपने घर जाने वाले थे तो चक्रपाणी के घर के बाहर उन्हें सत्यमूर्ति का किताब मिलता है, जिसमें साइन किया हुआ था। भूपति कहता है, सत्यमूर्ति यहाँ आए थे और लगता है उन्होंने हमारी बातें सुन ली हैं। भूपति सत्यमूर्ति की पत्नी से मिलने जाता है, लेकिन वो कहती है कि सत्यमूर्ति घर पे नहीं है, लेकिन उस औरत का चेहरा देखकर भूपति समझ जाता है कि इन्हें सब कुछ पता चल चुका है। वो चक्रपाणी से कहता है कि कल तक सत्यमूर्ति हमारे बारे में गाँव वालों को बता देगा, अपने अखबार में छापकर हम सब बर्बाद हो जाएँगे। इसलिए वो तीनों लाइट हाउस में पहुँचते हैं, जहाँ सत्यमूर्ति काम कर रहा था। सत्यमूर्ति भूपति को डांटता है कि जरा सा पैसा क्या देख लिया, तुम तो फिसल ही गए और चक्रपाणी का साथ देने लगे। वो कहता है, तुम और तुम्हारा परिवार बहुत तड़पोगे। लेकिन वहाँ चक्रपाणी और रमना भी पहुँच जाते हैं और वो तीनों मिलकर सत्यमूर्ति को मार डालते हैं। अब कहानी प्रेजेंट में आती है और चंद्रमूर्ति सागर को बताता है कि अगले दिन भूपति आया था मेरी माँ से मिलने के लिए और उसी ने कहा था गाँव वालों को बता देने के लिए कि सत्यमूर्ति गायब हो गए हैं और मेरी माँ मेरे खातिर चुप रही। ये सब सुनने के बाद सागर चंद्रमूर्ति से माफ़ी माँगता है। जब वो जाने वाला था तो सत्या उसे मिलता है और अपने पापा के चिल्लाने को लेकर सागर से माफ़ी माँगता है। सागर अपना पेन सत्या को देता है और कहता है कि तुम्हें इंटर्नशिप की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट जाकर कंपनी ज्वाइन कर लेना जब तुम्हारा कोर्स कंप्लीट हो जाए। लेकिन चंद्रमूर्ति को यह सब पसंद नहीं कि उसका बेटा सागर के साथ काम करे। वो सत्या को अपने पिता सत्यमूर्ति का पेन देता है और कहता है तुम्हें एक रास्ता चुनना होगा, लेकिन उसका बेटा सागर को ही चुनता है, क्योंकि उसूल के रास्ते पर चलने से उसके पापा को आखिर हासिल क्या हुआ? कुछ भी नहीं। सागर लाइट हाउस पहुँच जाता है, लेकिन जब वो अंदर जाता है तो गेट अपने आप बंद हो गया था और वहाँ उसे प्रेस मशीन मिलता है और उसे स्टैंप भी मिलता है जिस पर क अक्षर उल्टा लिखा हुआ था। सागर को जाल में अटका हुआ एक अखबार का टुकड़ा मिलता है, जिससे उसे पता चलता है कि 16 नवंबर को उसकी पत्नी प्रिया के साथ कुछ गलत होने वाला है और आज है 15 नवंबर मतलब कि कल प्रिया के साथ कुछ तो बुरा होने वाला है। तो वहीं पुलिस की पूरी टीम फिर से डेड बॉडी को निकालने में लगी होती है और उन्हें एक इंसान की लाश मिल जाती है और वो बॉडी है ट्रक ड्राइवर कोटी की। क्रांति कहती है, बॉडी को पोस्टमार्टम में भिजवाओ और सागर और घोष को मेरे कस्टडी में लाओ। कोटी की पत्नी इंस्पेक्टर घोष के घर पहुँच जाती है। घोष उसे देखकर हैरान हो जाता है, लेकिन बाहर बारिश हो रही थी, इसलिए वो उसे अंदर बुलाता है और अपने पास बैठाता है। वो काफ़ी चिंता में थी कि उसका पति कहाँ चला गया, जिस पर घोष उसे बताने लगता है कि तुम्हारा पति गन स्मगलिंग करते हुए पकड़ा गया। एंटी टेररिज्म वाले उसे पकड़ के ले गए हैं और मैं तेरी मदद कर सकता हूँ, लेकिन बदले में तुझे मेरे लिए कुछ करना होगा, तुझे मुझे खुश करना होगा। औरत घबराने लगती है तो वहीं आधे रात में क्रांति के घर में सागर पहुँच जाता है। क्रांति अपना बंदूक निकाल लेती है और उसे पूछती है कि तुम यहाँ क्यों आए हो। सागर बताता है कि चार्ल्स जब मरा था मैं वहीं पर था और उस ट्रक ड्राइवर को टॉर्चर करने के लिए मैंने ही घोष को पैसे दिए थे और ट्रक ड्राइवर के बॉडी को दफनाने वाला भी मैं ही था। क्रांति उसे कहती है, जो कुछ भी कबूल करना है कोर्ट में कहना। सागर उसे अखबार के टुकड़े दिखाता है, जिसे पढ़कर उसे समझ आता है कि हादसा जो फ्यूचर में होता है उसके बारे में उसे न्यूज़पेपर से ही पता चलता है और अभी जो टुकड़ा मिला वो क्रांति को दिखाता है कि 16 तारीख को उसकी पत्नी को खतरा हो सकता है। उस फ़ोटो में एक आदमी है, सागर उसे नहीं पहचानता, लेकिन शायद प्रिया जानती होगी और इसीलिए उसे क्रांति से मदद चाहिए प्रिया की जान बचाने में। उसके बाद सागर सरेंडर कर देगा। क्रांति ये सब कुछ समझ नहीं पा रही थी, जिसके बाद वो उसे अंदर बुलाती है और सागर उसे उन्नीस सौ बासठ में सत्यमूर्ति के साथ जो कुछ भी हुआ सब कुछ बता देता है कि प्रिंटिंग प्रेस के ऊपर सत्यमूर्ति के गिरने के वजह से मौत हो गई और तब से प्रिंटिंग प्रेस ऐसे ही अखबार छाप कर एक एक कर करप्ट जर्नलिस्ट को मार रही है। क्रांति देखती है कि वो सारे टुकड़े एक ही पेपर के हिस्से हैं और उन सबको जोड़ने के बाद बीच में एक और आर्टिकल नज़र आता है कि सब इंस्पेक्टर अजय घोष की बेरहमी से हत्या हो जाएगी, जिसे सुनकर दोनों चौंक जाते हैं। जब वो आर्टिकल को पढ़ती है तो लिखा हुआ था कि हत्यारे ने एक बजे गोली चलाई, वो भी पाँच गोली, चार गोली शरीर में लगी लेकिन एक गोली कहाँ है वो मिसिंग है। एक बजकर बीस मिनट हो रहे थे, तभी उसे रंगा कॉल करता है और कहता है कि खबर मिली है कि किसी ने घोष को गोली मार दी है। क्रांति हैरान हो जाती है कि पेपर में सच में जो लिखा हुआ है वो सच हो गया और वो चेक करने के लिए रंगा से पूछती है, क्या तुम बता सकते हो कितनी गोली फायर हुई है? वो देखता है चार गोली बॉडी में लगी है और एक गोली दीवार पर लगी है। उसके बाद हम जाते हैं कुछ समय पहले के फ्लैशबैक में। कोटी की पत्नी घोष के घर पर अपने पति के सोने का दांत देखती है, जिसे देखकर उसे समझ आ गया था कि उसका पति ज़िंदा नहीं है और घोष पर वो चिल्लाने लगती है कि मेरे पति को तूने क्या किया, और गुस्से में वो औरत अपना बंदूक इस्तेमाल करके उसे गोली मार देती है। क्रांति को सागर की बातों पर विश्वास हो गया था, इसलिए वो जाती है प्रिया के घर और वो प्रिया के पापा से कह देती है कि प्रिया की जान खतरे में है। क्रांति और प्रिया प्रिया और उसके पापा को अखबार के टुकड़ों के बारे में बताते हैं, जिसके वजह से जर्नलिस्ट मारे जा रहे हैं, उनके परिवार वाले मर रहे हैं, लेकिन प्रिया के पापा को सब कुछ बकवास लगता है। सागर अपनी पत्नी से पूछता है कि जब तुम स्टोरी कवर कर रही थी तो क्या तुमने कभी इस आदमी को देखा है कहीं? वो कहती है नहीं। बातचीत हो जाने के बाद दोनों वहाँ से निकलते हैं और उन दोनों के जाने के बाद प्रिया फ़ोटो को देखकर याद करने लगती है कि आखिर उसने इस आदमी को कहाँ देखा है। वो फ़ोटो में देखती है एक गमला है जो बिल्कुल उसके घर के गमला जैसा है और ये फ़ोटो शायद सामने वाले सीसीटीवी कैमरा से रिकॉर्ड हुआ है। प्रिया बहुत ज़्यादा घबराने लगती है और अपने पापा को ये दिखाती है। उसके पापा भी चौंक जाते हैं ये देखकर। प्रिया को अब अपने पति पर पूरा भरोसा है, भले ही वो एक अच्छा हस्बैंड नहीं बन सका लेकिन वो एक अच्छा फादर ज़रूर था। सागर अकेले अपने फ्लैट में होता है और चार्ल्स वाले फ़ोटो के ऊपर लिखा हुआ था कि मैरियन की मौत हो गई है गैस सिलेंडर के फटने से, लेकिन मैरियन तो ज़िंदा है। सागर को कुछ समझ नहीं आ रहा था और वो रवि के रिसर्च को पढ़ने लगता है। वहाँ एक नंबर देखकर वो विश्वनाथ को कॉल करता है और उसके बेटे से बात करता है, लेकिन विश्वनाथ का बेटा कहता है कि उसके पिता विश्वनाथ चालीस साल पहले ही मर गए। सागर उस आदमी से पूछता है कि विश्वनाथ के मरने के बाद परिवार में किसी और की डेथ हुई, जिस पर उसका बेटा कहता है कि पापा के मरने से पहले परिवार में बहुत लोगों की मौत हुई थी, लेकिन पापा के जाने के बाद कई सालों तक कोई नहीं मरा। एक हफ़्ते पहले उसकी माँ गुजर गई कैंसर के वजह से, जो कि नेचुरल डेथ है।
सागर थोड़ा सा राहत महसूस करता है और उसे समझ आ जाता है कि चार्ल्स मर गया था, इसीलिए मैरियन बच गई। फिर वो चार्ल्स की बातों को याद करता है, जो कुछ भी हो रहा है उसे बचने का एक ही तरीका है। जिसके बाद वो अपने फोन में क्रांति के लिए वॉइसमेल रिकॉर्ड करने लगता है और कहता है, मुझे बचने का तरीका मुझे पता चल गया है, मेरे मरने से ही ये सब कुछ खत्म हो गया। मदद करने के लिए वो क्रांति को थैंक यू भी कहता है और ये भी कहता है कि उसके मरने से वो बुरी आत्मा सागर के परिवार का पीछा छोड़ देगी। इसके बाद वो दवाई खाता है और वो अपनी पत्नी के लिए रिकॉर्डिंग कर रहा था, तभी उसका चार्ज खत्म हो जाता है। वो चार्जर ढूँढने लगता है और उसे एक न्यूज़पेपर मिलता है, वही जो हमने पहले एपिसोड में देखा था। उसके बाद उसे उस दवाई का असर होने लगता है और वो उल्टी करके सारा दवाई निकाल देता है, जिसके बाद वो बेहोश हो जाता है। अब सुबह तीन बजकर पैंतालीस मिनट में सागर को हम एंबुलेंस में देखते हैं और वहाँ क्रांति भी थी। सागर खतरे से बाहर है। क्रांति सागर से पूछती है कि जब तुमने खुद को मारने का सोच ही लिया था तो अचानक डिसीजन क्यों बदल गया? सागर कहने लगता है कि मुझे लगता था कि मुझसे बड़ा करप्ट जर्नलिस्ट कोई नहीं है, लेकिन मुझसे भी बड़ी करप्ट जर्नलिस्ट मेरी पत्नी प्रिया है। क्रांति शॉक्ड हो जाती है। सागर कहता है कि जब मैं चार्जर ढूंढ रहा था तो मुझे मेरी पत्नी का ब्रीफ केस मिला, उसमें एक केस फाइल मिला और पता चला कि प्रिया के काम करने का तरीका मुझसे भी गए गुजरा है। वो सच को छुपाने में माहिर है। आज सत्यमूर्ति मुझे तरपा रहा है, कभी वो प्रिया के पीछे आएगा। सागर लाइट हाउस जाकर उस मशीन को तोड़ने की कोशिश करता है ताकि प्रिया की जान खतरे में ना हो और वो सत्यमूर्ति से कहने लगता है कि मेरे परिवार को छोड़ दो। तभी प्रिंटिंग मशीन अपने आप चलने लगता है और एक कागज में कुछ लिखने लगता है, एक इंसान में बदलाव लाओ तो पूरे दुनिया में बदलाव आ जाएगा। उस रात प्रिया अपने कमरे में ही थी और उसे वो फोटो को देखकर कुछ याद नहीं आ रहा था। तभी वो आदमी उसके घर के सामने आ जाता है और उसके पापा के चिल्लाने की आवाज आती है। प्रिया ये सुनकर कमरे के बाहर निकलती है तो वही फोटो वाला आदमी उसे पकड़कर मारने लगता है। वो आदमी कहता है, तुम मुझे नहीं जानती, लेकिन मेरी बेटी मेघा को तो तुम जानते ही हो और हॉस्पिटल में मरे चार बच्चों के बारे में तो तुम्हें पता ही होगा। मेरी बेटी मेघा उनमें से एक थी। वो हॉस्पिटल तुम्हारे दोस्त का था। इंश्योरेंस के पैसे के लालच में उसने अपने हॉस्पिटल में आग लगा दी और बदले में प्रिया ने क्या किया, अपने दोस्त को बचाने के लिए इस खबर को दबा दिया। वो उस बच्चे का जला हुआ चेहरा देखकर प्रिया माफी मांगने लगती है, लेकिन वो आदमी उसे मार डालता है और प्रिया की नींद खुल जाती है। अगले दिन हम देखते हैं कि सागर अपने घर में अखबार के टुकड़े मंगवाता है, वो भी ट्रक भर भर के। तभी उसके बीमार पापा वहां आ जाते हैं और टुकड़ों को फाड़ने लगते हैं। सागर अपने पापा पर चिल्लाने लगता है। ये देखकर सागर की माँ अपने बेटे के कमरे में चली जाती है, जो कि सागर ने अपनी माँ को मना किया था, और वो अपने बेटे के कमरे में अखबार का टुकड़ा फैला हुआ देखती है, जिसे देखकर वो घबराने लगती है। उसकी माँ कहती है कि तेरे दादाजी भी ऐसे ही करते थे, उनके साथ भी यही हुआ था। सागर के पापा अपने पापा के बारे में सागर को कुछ नहीं बताना चाहते थे, लेकिन अल्जाइमर होने के डर से वो अपनी पत्नी को अपने पापा के बारे में बता देते हैं और सागर की माँ अब अपने बेटे को बताती है कि तुम्हारे दादाजी जर्नलिस्ट थे, वो ऐसे अखबार के लिए काम करते थे जिसे बंद कर दिया गया था और फिर उन्होंने अपना नया अखबार शुरू किया। लेकिन शुरू करने के कुछ ही महीने बाद परिवार वाले मरने लगे और धीरे धीरे उनका भी मानसिक संतुलन खराब हो गया। वो अपने कमरे में ऐसे ही अखबार के टुकड़े बिखेर कर रखते थे। आखिर में उन्होंने भी खुद के साथ गलत कर लिया और उनके जाने के बाद परिवार में सभी का मरना बंद हुआ। और तब सागर के पापा सिर्फ़ छह साल के थे और उस उम्र में सागर के पापा को बस यही समझ आया कि उसके पापा की मौत जर्नलिज्म के वजह से हुई और इसीलिए सागर के पापा अपने बेटे को जर्नलिज्म नहीं पढ़ना देना चाहते थे। सागर हैरान था और वो पूछता है कि दादू का नाम क्या था। उसकी माँ कहती है भूपति वर्मा। सागर शॉक्ड हो जाता है क्योंकि ये तो वही भूपति है जो सत्य मूर्ति के साथ काम करता था। तभी उसे सत्या का कॉल आता है जो सागर को अपने कॉलेज में एक इवेंट में चीफ गेस्ट की तरह बुलाता है। सागर तैयार होता है और जाने से पहले वो अपने पापा से माफ़ी माँगता है। क्रांति भी अपनी माँ के साथ कहीं जा रही थी। फिर उसे रंगा का कॉल आता है और कहता है कि ट्रक ड्राइवर की बॉडी उसकी पत्नी ही कंफर्म कर सकती थी, लेकिन उसकी पत्नी अपने बच्चों को लेकर कहीं चली गई है। क्रांति अपनी माँ को लेकर राघव भैया के घर आती है और यहाँ हमें पता चलता है कि क्रांति की माँ कोई और नहीं बल्कि राघव भैया की पोती है, जिसके एक पैर में पोलियो हो गया था। उसकी माँ इस घर से बहुत डरती है और यहाँ से जाना चाहती है, लेकिन क्रांति अपनी माँ को समझाती है अंदर चलने के लिए। सागर मिस्टर खान को फ़ोन करके कह देता है कि वो अपने पोस्ट से रिजाइन देना चाहता है और वो चाहता है कि इस पोजीशन पे कोई और काम करे। घर के अंदर क्रांति को आज़ादी के समय के न्यूज़पेपर मिलते हैं। वो न्यूज़पेपर में लिखा हुआ था कि राघवैया की नौकरानी खुद की जान ले लेती है और वहाँ उसे कल्पना का बैंक का एप्लीकेशन फॉर्म भी मिलता है, जिसमें कल्पना ने अपने अंगूठे का छाप लगाया था। ये देखकर क्रांति फिर से अपना तेज दिमाग दौड़ाती है और अपनी माँ से कहती है कि जिस औरत को पढ़ना लिखना नहीं आता था, वो अंगूठे का छाप लगाती थी, वो मरने से पहले लेटर कैसे लिख सकती है? बारिश के वजह से एक दरवाज़ा गिर गया था और छिटकनी भी खुल गया था, जो आदमी वहीं रखकर चला जाता है। क्रांति देखती है कि वो छिटकनी लोहे का बना हुआ था, जबकि पूरे घर में दरवाजे में ऐसा छिटकनी था ही नहीं। क्रांति बिल्कुल सही डायरेक्शन में जा रही है। इसके बाद वो रंगा को कॉल करती है और कहती है कि केस फ़ाइल वाले कमरे में एक लाल रंग का फ़ाइल होगा। वो उसे फ़ाइल नंबर बताती है और कहती है, उसे लेकर मेरे पास आओ, लोकेशन में भेजती हूँ। उस फ़ाइल में उसके माँ के दादाजी और पूरे परिवार के मरने का फ़ोटो और सारी जानकारी होती है, जिसे देखकर क्रांति पूछती है कि राघवैया तो एमएलए थे और उनके परिवार पर बलात्कार करने का आरोप लगता भी है तो वो पैसे देकर इस मामले को रफा दफ़ा कर सकते थे। तो उन्होंने ऐसा कदम क्यों उठाया? अगर दरवाज़ा बंद हो और अंदर सभी लटके हुए हों तो कोई भी इसे ओपन एंड शट के समझ लेगा, लेकिन छिटकनी लोहे की बनी हुई थी और कोई भी इसे चुंबक से खोल सकता था। फिर वो राघवैया के गले पर गांठ को देखती है, जिसमें वो एक रस्सी मंगाकर वैसा ही गांठ बनाने की कोशिश करती है, लेकिन आमतौर पर वो ऐसा गांठ नहीं बनाती। फिर वो एक लेफ़्ट हैंडेड लड़के को बुलाकर उसे कहती है, गांठ बाँध के दिखाओ, और वो बिल्कुल वैसा ही गांठ बांधता है जैसा कि राघवैया के गले में था, लेकिन उनके पूरे परिवार में कोई भी लेफ़्ट हैंडेड था ही नहीं। मतलब के पूरे परिवार का मर्डर हुआ है जो किसी और ने किया, लेकिन मर्डर से किसका फ़ायदा हुआ होगा? क्रांति फ़ोटो देखती है और उसे चक्रपाणी नज़र आता है, जो अपना किताब लेफ़्ट हैंड में उठाया हुआ था, मतलब कि चक्रपाणी लेफ़्ट हैंडेड है। और वो कहती है, मैंने इसे कहीं तो देखा है। तभी उसकी माँ बताने लगती है कि चक्रपाणी उसके दादाजी के ऑपोजिशन में खड़े थे और उसके दादाजी के मरने के बाद चक्रपाणी इलेक्शन आराम से जीत गया। लेकिन क्रांति को लगने लगता है कि ज़रूर कोई और भी था जो चक्रपाणी की मदद कर रहा था। उसे रमन घोष का नाम पता चलता है और रंगा से उसे सब कुछ क्लियर हो जाता है कि अजय घोष के दादाजी का नाम रमन घोष था। फिर क्रांति भूपति वर्मा का नाम पता लगाती है और उस क्लू से वो पहुँचती है सागर तक। सागर जो कॉलेज के इवेंट में आया होता है, उसे क्रांति का कॉल आता है और सागर उसे सब कुछ बता देता है जो भी उसे पता चला कि वो सब कुछ सच है और वो कहता है कि मुझे कुछ करना होगा। मेरे सामने भविष्य के बहुत सारे जर्नलिस्ट बैठे हुए हैं, जो मैं करने वाला हूँ, उसे देखकर एक तो ज़रूर बदलेगा। प्रिया डर के मारे अपने दोस्त के हॉस्पिटल में जो हादसा हुआ था, उसके बारे में आर्टिकल लिखती है और तुरंत ही कल पब्लिश करने को कहती है। तभी वहीं वो आदमी पहुँच जाता है प्रिया के घर और वो उसके सिक्योरिटी गार्ड को मार डालता है। फिर वो उसके पापा को भी मार देता है। प्रिया आवाज़ सुनकर बाहर निकलती है तो वो आदमी उसका गला घोटने लगता है। उस लड़ाई में प्रिया उस आदमी का शर्ट फाड़ देती है और उसके कंधे में एक टैटू था। हॉस्पिटल में जो कुछ भी हुआ, प्रिया उसके लिए उसे माफ़ी मांगती है। वो आदमी कहता है, हॉस्पिटल के बारे में तुम मुझे नहीं जानती, मैं अमृता का पति हूँ और सागर ने अमृता के साथ जो कुछ भी किया उसका बदला लेने के लिए मैं यहाँ आया हूँ। वो प्रिया को अमृता का वीडियो दिखाता है, जिसमें अमृता कहती है कि मुझे नहीं पता था कि सागर इतना बड़ा धोखेबाज निकलेगा और मैं चाहती हूँ कि मेरे जाने के बाद तुम सागर और उसकी पत्नी को वही दर्द देना जो हमने झेला है। फिर वो अपना गला काट लेती है और प्रिया और उस आदमी के बीच लड़ाई होने लगती है। कॉलेज के इवेंट में सागर स्पीच देने से पहले पॉलिटिशियन चक्रवर्ती को अखबार का टुकड़ा देता है, जिसे देखकर वो हंसने लगता है। सागर स्पीच में फ्यूचर जर्नलिस्ट को मोटिवेट करता है और वो उन्हें समझाता है कि ये काम इतना आसान नहीं होता, इस काम में ऑनेस्ट होना बहुत ज़रूरी है। बहुत लोग गलत रास्ते में चले जाते हैं पैसों के लालच में और उनमें से एक सागर भी था। बहुत लोग सागर को अपनी इंस्पिरेशन मानते होंगे। वो अपना सच सभी के सामने रखने लगता है, जिस पर सत्या भी हैरान हो जाता है। सागर उन लोगों से कहता है कि आप लोग भविष्य हैं और जो कुछ भी हो जाए हमेशा सच का साथ देना, अगर नहीं दे सकते, हिम्मत नहीं है तो जर्नलिज्म मत करो। फिर सागर चक्रवर्ती की तरफ़ उंगली करके कहता है कि ऐसे करप्ट पॉलिटिशियन तुम्हें भ्रष्ट करने की कोशिश करेंगे, धमकाएँगे, लेकिन तुम लोगों को सच के साथ डटे रहना है। जैसे हम जैसे जर्नलिस्ट का फ़ायदा उठाकर ये पॉलिटिशियन आज इस पोजीशन पर बैठे हुए हैं और इस सब के लिए मुझे बहुत पैसे भी मिलते हैं। प्रिया उस आदमी पर हमला करके भागने वाली थी, लेकिन वो उसे पकड़ लेता है। सागर स्टूडेंट से कहता है कि अब जो मैं करने वाला हूँ, उसे मैं किसी एक स्टूडेंट को चेंज करना चाहता हूँ। इसके बाद वो माइक का स्टैंड उठाकर चक्रवर्ती के सिर पर मारता है और उसके छाती में वार करके उसे वहीं मार डालता है। तभी वहाँ क्रांति पहुँच जाती है और सागर को रोकने के लिए उस पर मजबूरन गोली चलाने वाली थी, लेकिन एक छोटा सा गमला उसके हाथ में गिर जाता है और गोली सागर के पैर में लग जाती है। तो वहीं अमृता का पति भी पानी में करंट आ जाने के वजह से वो वहीं मर जाता है। क्रांति देखती है कि चक्रवर्ती के पास भी एक अखबार का टुकड़ा था, जिसमें लिखा हुआ था कि चक्रवर्ती की बेरहमी से हत्या करने वाला कोई और नहीं बल्कि सागर वर्मा होगा, और इसी को देखकर वो पहले मुस्कुरा रहा था, सत्या घर जाकर सागर का पेन फेंक देता है और अपने दादाजी का पेन उठा लेता है और अपने पापा से माफ़ी मांगने लगता है। मिस्टर खान चंद्रमूर्ति को कॉल करते हैं सागर वाला पोजीशन उन्हें ऑफ़र करने के लिए और लाइट हाउस में वो प्रेस मशीन खुद ब खुद टूट कर बिखर जाता है। मतलब कि अब सत्यमूर्ति को मुक्ति मिल गई है। अब अगले दिन हम सागर को जेल में देखते हैं। उससे मिलने के लिए उसकी पत्नी प्रिया आती है, जिसने अपने बच्चे को जन्म दिया है। प्रिया कहती है कि मेरी लॉयर से बात हो गई है और अंजलि के जाने के बाद तुम्हारी मानसिक संतुलन खराब है। ये कहकर तुम्हें बेल मिल जाएगी। क्रांति अपने कमिश्नर को थैंक यू कहती है उन्हें ये केस उसे देने के लिए, क्योंकि इस केस को सॉल्व करके उसे पर्सनली बहुत फ़ायदा हुआ है। कमिश्नर कहते हैं, ऐसे बहुत सारे केसेस हैं जो पैरानॉर्मल और सुपरस्टिशन से जुड़े हुए हैं और उम्मीद है कि तुम इसे भी सॉल्व कर लोगी। कमिश्नर उसे कहते हैं, तुम एक टीम बनाओ और उस टीम को तुम लीड करोगी। और कमिश्नर उसे एक नया केस देते हैं और इसी के साथ 2023 में रिलीज़ हुई Dhootha सीज़न वन यहीं पर खत्म हो जाती है। बहुत समय के बाद एक ऐसा सुपर नेचुरल थ्रिलर सीरीज़ देखने को मिला और सच कहूँ तो मज़ा आ गया। कहानी बिल्कुल अनप्रेडिक्टेबल है मतलब कि आपको बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा कि आगे क्या होने वाला है और आपका इंटरेस्ट हमेशा बना रहेगा और इसीलिए ये सीरीज़ एंगेजिंग भी है और काफ़ी थ्रिलिंग भी है। खैर, आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएँ। वीडियो अगर आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Take care.